तो सबसे पहले तो यही सवाल आता है sir what is irrigation, irrigation है क्या आखिरकार? तो डेफिनेशन हम लोग पढ़ सकते हैं, irrigation is the science of artificial application. याद रखिएगा जो इरिगेशन है वो आर्टिफिशियल एप्लीकेशन है, मतलब इसके अंदर आपने, इसके अंदर आपने क्या करना है कि जो रेनफॉल हो रहा है उसको कंसीडर नहीं करना है, मतलब अपने आप जो पानी मिल रहा है वो, वो इरिगेशन नहीं कहलाएगा। इरिगेशन क्या होगा, आप जो अलग से पानी सप्लाई करोगे वो, ठीक है, अलग से जो आप पानी सप्लाई करेंगे वो आपका इरिगेशन कहलाएगा। So irrigation is the science of artificial application of water to the land in accordance with the crop requirements throughout the crop period for full fledged nourishment of the crops. ठीक है भाई। Now crop yield जो होती है it is explain quintal per hectare और टन्स पर हेक्टेयर। ठीक है, तो इरिगेशन में हम लोग एरिया को किस में कंसीडर करते हैं, याद रखिएगा हेक्टेयर में, और one hectare is equals to कितना होता है, ten is to power four metre square होता है क्या, यही होता है ना, मतलब हंड्रेड बाई हंड्रेड मीटर का एक प्लॉट होगा तो वो आपका वन हेक्टेयर कहलाएगा, वन हेक्टेयर कहलाएगा। Now productivity हो गया आपके पास, तो productivity is expressed as crop yield per M M of water applied. तो यहाँ पे दो टर्म है, एक है क्रॉप यील्ड और दूसरा है प्रोडक्टिविटी। तो क्रॉप यील्ड तो क्या हो गया कि आपको कितना, अ, जो प्रोडक्ट है फार्म में वो प्रोड्यूस हो रहा है पर यूनिट एरिया बेसिकली, और वहाँ पर जो एरिया लिया जाएगा वो आपका किस में ले जाएगा, हेक्टेयर में ले जाएगा, और जो वेट होगा वो किसमें होगा, क्विंटल में होगा। क्विंटल क्या होता है, सौ के जी। वन क्विंटल कितना होता है आपके पास, हंड्रेड के जी होता है ना, और वन टन कितना होता है, थाउजेंड के जी। तो क्विंटल ये कितना होता है, हंड्रेड के जी, और आपके पास जो वन टन होता है वो कितना होता है आपके पास, थाउजेंड के जी। ठीक है भाई, चलिए। और प्रोडक्टिविटी क्या है, it is express as crop yield per M M water. एक एम एम वाटर सप्लाई करने से कितना क्रॉप यील्ड हो रहा है, ठीक है, कितना प्रोडक्ट आपको मिल रहा है, वही क्या है आपके पास प्रोडक्टिविटी है। ठीक है, अब देखिएगा इस पर भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है टाइप्स ऑफ इरिगेशन प्रोजेक्ट पर। ठीक है, तो तुम्हारी नज़र तो सीधे यहाँ आएगी, ओहो, एज ए, अगर आप सोचो, अगर आप एक इरिगेशन इंजीनियर हो तो कितना पैसे का, अगर आप एक मेजर प्रोजेक्ट है वो तो पाँच करोड़ से ज़्यादा का प्रोजेक्ट होगा। अगर आप एक स्मॉल प्रोजेक्ट पे भी काम कर रहे हो एज ए सिविल इंजीनियर तो कम से कम आधे करोड़ का प्रोजेक्ट होगा। आधे करोड़ के प्रोजेक्ट में तुम अपना कमीशन समझ लो, ठीक है, तो आधे करोड़ पर <clears throat> आप अपना कमीशन समझ लो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो जो प्रोजेक्ट होगा, जो मेजर प्रोजेक्ट होता है वो टेन थाउजेंड हेक्टेयर से ज़्यादा एरिया पर होता है। मीडियम प्रोजेक्ट के ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो मीडियम प्रोजेक्ट कब होगा, जब जो एरिया है वो आपका क्या है, two thousand to ten thousand hectare तक का है, ठीक है। और स्मॉल में क्या होता है, लेस देन टू थाउजेंड, तो स्मॉल में भी कम से कम इतना रहेगा, समझ रहे हो। तो इरिगेशन को अंडर एस्टिमेट करना है नहीं करना है, सब लोग पीडब्ल्यूडी के पीछे भागते रहते हैं, ठीक है। और देख लो भैया इरिगेशन के प्रोजेक्ट भी, हाँ इरिगेशन के प्रोजेक्ट भी, और कोई कहने वाला भी नहीं यार भैया क्या रखा है नहर पानी में, ठीक है। चलिए नाउ टाइप्स ऑफ इरिगेशन। तो इरिगेशन दो तरह के होंगे, होंगे surface irrigation and sub surface irrigation. Surface irrigation में क्या है, आपके पास पेरेनियल या नेचुरल रिवर के थ्रू जो है उसका आप डायरेक्ट सप्लाई भी कर सकते हो कैनाल के थ्रू, या पहले रिजर्वायर वगैरह बनाकर स्टोरेज के थ्रू भी उसको कर सकते हैं, ठीक है। या फिर होता है फ्लड अनकंट्रोल इनंडेशन, ठीक है, फ्लड्स वगैरह के थ्रू भी जो है वो इरिगेशन होता है। हाँ, दूसरी तरफ सब सरफेस क्या होता है, कैपिलरी के थ्रू, ये नेचुरल भी हो सकता है और आर्टिफिशियल भी हो सकता है। आर्टिफिशियल में आप लोग क्या करेंगे, पाइप वाला सिस्टम जो है वो आप वहाँ प्रोवाइड करेंगे। आगे नेक्स्ट होता है मेथड्स ऑफ इरिगेशन। बस जल्दी जल्दी इनको देखेंगे, बाकी इन पर फटाफट हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस करने वाले हैं। पहला होता है फ्री फ्लडिंग और ऑर्डिनरी फ्लडिंग और वाइल्ड फ्लडिंग, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये डिस्ट्रीब्यूटरी होती है, जिसको गांव में बरहा वगैरह भी बोलते हैं। तो इसमें से क्या होगा, ये सब्सिडरी डिचेस वगैरह हो जाएंगी, ये मेन सप्लाई डिच है और ये सब्सिडरी डिच हो जाएगी। और इसमें से क्या कर देंगे आप, यहाँ पर ये आउटलेट होता है, इसको ओपन कर देते हैं तो पानी क्या होता है इस पूरे एरिया को भरने के लिए निकल पड़ता है, ठीक है। तो गांव में तो सभी का आना जाना रहते होगे, तो सब देखो आपने देखा होगा, ठीक है। तो used for rolling land where borders, checks, basins and furrows are not feasible, ठीक है। जहाँ पर आप बॉर्डर, चेक, बेसिन्स वगैरह नहीं बना सकते, वहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, उसको यूज़ करेंगे फ्री फ्लडिंग। पानी को ऐसे ही छोड़ दो, अपने आप जाएगा। देन है बॉर्डर फ्लडिंग। बॉर्डर फ्लडिंग में क्या होता है, इसकी विड्थ एग्जाम में पूछी गई है, तो आप देख सकते हैं कितना है, सौ से चार सौ मीटर, हंड्रेड टू फोर हंड्रेड मीटर, इस तरीके से बनाकर इसमें क्या कर दिया जाता है, ये आपके पास सप्लाई डिच होगी और यहाँ पर बॉर्डर्स बना दिए जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर तो ये लॉन्ग लॉन्ग स्ट्रिप्स होंगी, उसमें क्या होगा, वाटर जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये मिट्टी के थोड़े थोड़े से क्या हो जाते हैं, आ, आ, स्मॉल डैम, डैम बोल दो, लिवीज बोल दो, जो आप बोल दो, ठीक है। तो उससे क्या कर दिया जाएगा, वाटर को इस डायरेक्शन में जाने से रोका जाएगा, तो गाइडेड फॉर्म में वाटर आपका पास इधर आएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। तो ये जो है ये आपके पास दस से दो सौ मीटर तक है और ये वाली डायमेंशन आपकी हंड्रेड से फोर हंड्रेड है। अब इसका ये फॉर्मूला होता है, हालांकि इस पर आज तक कभी एग्जाम में क्वेश्चन आया नहीं है, एग्जाम में कभी क्वेश्चन आया नहीं कि इसको कितना टाइम लगेगा टोटल को कवर करने में। तो टू पॉइंट इसका पूरा डेरिवेशन भी है, बट नो नीड क्योंकि एग्जाम में पूछा ही नहीं गया अभी तक। तो टी इज इक्वल्स टू होता है two point three zero three Y upon F log of Q upon Q minus F A.
क्यू क्या होता है, जितना डिस्चार्ज हमारे पास आ रहा है सप्लाई डिश से वो होता है। ए क्या होता है, area of land strip to be irrigated, ये जो पूरा एरिया हो जाएगा ये आपके पास ये एरिया हो जाएगा। वाई क्या हो जाएगा, depth of water flowing over the border strip, ठीक है, तो कितनी डेप्थ तक वाटर आपका जा रहा है। एफ हो जाएगा rate of filtration of soil, ठीक है, तो जो वाटर आप सप्लाई कर रहे हो उसमें से कितनी तेज़ी से पानी जो है वो मिट्टी में जा रहा है। और टी क्या रहेगा, time required to cover the given area, ठीक है। तो और मैक्सिमम एरिया कितना हो जाता है आपके पास, क्यू अपॉन एफ हो जाता है। Now surface flow will stop after A max and D percolation will start. तो आप याद करना चाहो कर लो, आप उस फॉर्मूले को छोड़ भी सकते हो बिकॉज मैंने क्वेश्चंस देखे हैं, कभी इस पर क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा गया। देन है आपके पास चेक फ्लडिंग, ठीक है। तो चेक फ्लडिंग में क्या है, बस यहाँ पर एक इस तरीके से बना दिया गया है और इसमें से ये डिच हो जाएगी जिसमें से मेन डिच है, यहाँ से वाटर आपका क्या हो जाएगा इस तरीके से भेज दिया जाएगा। तो फ्लडिंग ही हो जाएगा, बट उसको थोड़ा सा स्मॉल जो है वो इस तरह से स्मॉलर पार्ट में तोड़ देंगे। बट आप ये देख रहे हो कि कोई फिक्स एरिया जो है वो इस तरीके का यहाँ पर नहीं है। किसने यूज़ करते हैं, क्लोज ग्रोइंग क्रॉप्स लाइक ज्वार, ज्वार लिखा है, ज्वार होगा, ज्वार and paddy. Deep homogeneous loam और clay soil with medium infiltration rate के लिए आप इसको यूज़ करोगे। Suitable for both permeable and less permeable soil, ठीक है, क्योंकि पानी जब उस पर जाएगा तो लेस परमेबल सॉइल में भी वाटर ईजिली यहाँ से थोड़ा सा जा सकता है। फिर होता है बेसिन फ्लडिंग। बेसिन फ्लडिंग कहाँ यूज़ होती है जनरली, कि बेसिकली जो पेड़ वगैरह जहाँ पर लगाए जाएंगे, जैसे बाग वगैरह आप कह सकते हो, तो यहाँ पर इस तरीके से क्या करते हैं, गड्ढे कर दिए जाते हैं और इन गड्ढों में, ठीक है, किसी ने आम का बाग देखा हो तो जैसे, तो गड्ढे कर दिए जाते हैं और इन गड्ढों में आप पेड़ लगा दोगे, यहाँ से वाटर जाएगा और इतने गड्ढे में ही क्या करेगा, ये पानी जो है वो भरेगा। तो ये सर्कुलर बेसिन होते हैं, तो इसके अंदर बेसिन फ्लडिंग यूज़ करते हैं हम लोग। तो special type of check flooding and adopted specially for orchard trees. Basin shape में भी इरेगुलर, स्क्वायर, रेक्टेंगुलर, सर्कुलर, वो आपकी श्रद्धा के ऊपर आप जैसे बनाना चाहो। Not suitable for coarse sand, coarse sand वगैरह के लिए नहीं होगी। क्यों? क्योंकि परमेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो वाटर इसमें क्या होगा, रुक नहीं पाएगा, वो आपका इस तरीके से बाहर चला जाएगा, ठीक है। फिर होता है फरो इरिगेशन। सबसे ज़्यादा आप लोगों ने ये देखा होगा आलू वगैरह की खेती होती है, आलू गोभी वगैरह इस तरह की जो सब्जियां होती हैं, तो उसमें क्या कर देते हैं, मिट्टी का इस तरीके से उभार बना देते हैं और इसमें जो है वो पौधे लगाए। यहाँ तो इन्होंने पूरा पेड़ लगा दिया है, यहाँ पर पौधे होते हैं और यहाँ पर ये डिच बना दी जाती है और इसके अंदर क्या होता है, वाटर फ्लो होता है, ठीक है। गूलें बोलते हैं इसको गांव में, गूलें, ठीक है। तो ठीक, तो less evaporation, less wastage of land, क्योंकि पानी क्या है, एक मतलब पूरे खेत में नहीं जा रहा है, ये डिचेस बनी हुई हैं, इसके अंदर ही पानी जाएगा। तो लेकिन इसके लिए मिट्टी को आपको बहुत अच्छे से क्या करना पड़ता है, तैयार करना पड़ता है, इसमें मेहनत लगती है, ठीक है। तो less evaporation, less wastage of land, wide range of natural slope, preferred in flat और जेंटल स्लोप्ड एरिया। तो फरो इरिगेशन, इस पर बहुत बार एग्जाम में सवाल जो है वो पूछा गया, ठीक है। अब ये सब तो ऐसी हो गया एग्जाम में जब सवाल आएगा। अब जो आपने एज ए टेक्निकल जो पढ़ना है, आपने दो तरह का इरिगेशन, एक तो आपने स्प्रिंकलर इरिगेशन और दूसरा ड्रिप इरिगेशन, इसको आपने देना है ना। तो, तो स्प्रिंकलर इरिगेशन क्या होता है, तो it is not suitable for soil with low infiltration rate, for example clay. तो यहाँ पर लो तो नहीं, जो वेरी लो इन्फिल्ट्रेशन रेट होता है उनके लिए जनरली सुइटेबल नहीं होता है। स्प्रिंकलर इरिगेशन आप जानते हैं एक तरह से क्या होता है, ये आर्टिफिशियल रेन की फॉर्म में होता है। क्या होता है, आर्टिफिशियल रेन की फॉर्म में होता है, ठीक है। Very low infiltration rate rate में क्या होता है, पानी वैसे ही ड्रॉप की फॉर्म में आता है, तो वो ग्राउंड में, क्योंकि पौधों को पानी मिलने के लिए ग्राउंड के अंदर जाना बहुत ज़रूरी है, तो पता चला पानी ग्राउंड में पहुंचा नहीं और उसके पहले क्या हो गया, इवोपरेट हो गया, ठीक है। हालांकि तो ये वजह रहती है इन्फिल्ट्रेशन की। Now best suited for very light soil, generally use for tea, coffee, not at all use in rice और जूट। ऐसी फसलों को क्या होता है, जैसे चावल वगैरह हो गया, उसके लिए क्या करना पड़ता है आपको, उसको पानी से भर कर रखना पड़ता है, डेप्थ जो होती है वो बहुत ज़्यादा देनी होती है, तो इस वजह से इसको वहाँ पर आप लोग क्या करते हैं, यूज़ नहीं करते हैं। बाकी हम सब जब अभी क्वेश्चंस करेंगे तो क्वेश्चन में देखना आप ये सब चीज़ें जो बार बार रिपीट होंगी, ठीक है। तो for rice and jute standing water is used, मतलब पानी वहाँ पर क्या रखना पड़ेगा, भर कर रखना पड़ेगा। दूसरा एक स्प्रिंकलर मेथड में एक बुराई और होती है, बुराई क्या है कि वो बेसिकली प्रॉब्लम है विंड की, कि जब विंड स्पीड बहुत ज़्यादा होगी, जब विंड स्पीड बहुत ज़्यादा होगी तो जो ड्रॉप्स गिरेंगी वो उनकी एक साइड में भागने की टेंडेंसी जो है वो ज़्यादा होगी, ज़्यादा होगी, दूसरी तरफ नहीं जाएंगे। हाँ वही डिप्लोमा वाली, डिप्लोमा वाली। नेक्स्ट ड्रिप इरिगेशन। तो ड्रिप इरिगेशन में क्या करता है, मैंने अभी कहीं फेसबुक पे किसी ने डाल रखा था, उसने क्या कर रखा था, जैसे कि ये एक कोई पेड़ है, ये पेड़ अजीब सा बन गया, चलो ऐसे नहीं बना रहे, छोड़ो ऐसे बना रहे, कोई पेड़ है तो उसने क्या कर रखा था, यहाँ पर एक प्लास्टिक की बॉटल, जो अपने पास प्लास्टिक की बॉटल होती है ना, वो प्लास्टिक की बॉटल को उल्टा कर दिया, इस तरह से जो प्लास्टिक की बॉटल हमारे पास है, मान लीजिए कोई ये प्लास्टिक की बॉटल थी और यहाँ पर ये जो ढक्कन है इसका, और यहाँ से क्या कर दिया, उसको काट दिया, और काट कर इसमें क्या कर दिया, पानी भर दिया। काट कर क्या कर दिया, इसमें पानी भर दिया और इसके ढक्कन में एक होल कर दिया। ढक्कन में क्या कर दिया, होल कर दिया। अब यहाँ से क्या हो रहा था कि जो भी पेड़ हैं उनको ड्रॉप ड्रॉप करके जो है वो पानी लगातार मिलता रहेगा, ठीक है, पूरे दिन भर वहाँ पर जो है वो आप सोचो जो बड़ी वाली दो लीटर वाली पानी की बॉटल होती है जैसे, तो आप उसको काट दो यहाँ से, उल्टा करके पेड़ से बांध दो, इसमें पानी से भर दो और यहाँ पर ढक्कन में थोड़ा सा छेद कर दो, तो वहाँ से क्या होगा, ड्रॉप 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 करके पानी जो है वो पौधे को मिलता रहेगा दिन भर, इवोपरेशन लॉसेज वगैरह भी कम, कम होंगे और पानी इधर उधर जो है वो जाएगा भी नहीं, ठीक है। तो सेम चीज़ को यहाँ पर हम लोग, ठीक है, चलिए, तो drip irrigation best suited for raw crops and orchards like grapes, tomatoes, cabbage etcetera. इस तरह के पौधे जो होते हैं उनको पानी देने के लिए इसमें एक क्या है कि वाटर एंड फर्टिलाइज़र, उसमें आप मिला दो फर्टिलाइजर्स को पानी के अंदर ही, is slowly and directly apply to the root zone of the plants. तो जो रूट जोन होगा वहीं पर सीधे सीधे आप पानी सप्लाई कर रहे हो, जो एक्स्ट्रा जगह जा रही है वहाँ पर पानी आपको नहीं पहुँच रहा है। Achieve with the help of specially design drippers and emitters. कई तरह के एमीटर्स होते हैं, अभी हम लोग क्वेश्चन के थ्रू देखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन के थ्रू हम लोग देखेंगे। Now note, sprinkler and drip irrigation system falls under a category known as pressurised irrigation system, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये नाम याद रखिएगा कि जो स्प्रिंकलर और जो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम होंगे वो आपके क्या होंगे, प्रेशराइज्ड इरिगेशन सिस्टम के अंदर आएंगे, जबकि बाकी सब किस में थे आपके पास, ग्रेविटी में थे। बाकी सब किसके अंडर में थे, ग्रेविटी, क्योंकि वहाँ पे जो फ्लो हो रहा था वो ग्रेविटी का अकॉर्डिंग होता। नागपुर में यूज़ कर बहुत जगह पर है, गुजरात में भी बहुत बड़े लेवल पर हो रहा है सब सरफेस इरिगेशन और ड्रिप इरिगेशन, ठीक है, ड्रिप इरिगेशन। तो पहले जरा इस पर कुछ क्वेश्चंस किए जाएं फटाफट। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन कीजिए। तो जैसा मैंने बोला था थ्योरी में आपको इसमें नाम मात्र के बस ऐसा हल्का फुल्का डिस्कस करेंगे, लगेगा कि हमने थ्योरी पढ़ ली, बस नाम के लिए पढ़ेंगे थ्योरी कि हाँ लगेगा कि थ्योरी पढ़ ली, बट जो मेन है वो क्या है आपके पास, वो है क्वेश्चंस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए आप लोग और बताइए इसका आंसर क्या है।
तो when land is steep and which of the following soil types is suitable for sprinkler irrigation, sprinkler irrigation के लिए किस तरह की लैंड जो है वो सुइटेबल होगी। तो एक्चुअली सवाल ही गलत है। Following soil type, soil types is not suitable for sprinkler irrigation, sprinkler irrigation should be suitable for a particular soil type, ये तो क्या है, ठीक है, तो वो ना, तो when land is steep and soil is easily erodible, when the crops are deeply rooted, deeply rooted हो जाएंगे तो वहाँ तक पता चला पानी नहीं पहुँच पाएगा। When soil of low permeability is used, अगर बहुत लो परमेबिलिटी की सॉइल होगी तो भी वाटर को इन्फिल्ट्रेट करने में दिक्कत होगी। When water table is low, when land is steep and soil is easily erodible, ठीक है, तो सॉइल अगर ढाल बहुत ज़्यादा है और आप फ्री फ्लडिंग वगैरह अगर यहाँ पर यूज़ करोगे तो एक तो पानी वहाँ पर रुकेगा नहीं, स्पीड से जाएगा, और सॉइल आपकी इरोडिबल है तो उस सॉइल, वो सॉइल जो है वो पानी के साथ आगे चली जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। तो sprinkler irrigation is suitable for when land is steep and soil is easily erodible, ठीक है। तो स्प्रिंकलर आपने सबने देखे होंगे, गार्डन वगैरह में भी आजकल जगह जगह पर यूज़ करते हैं, ठीक है। अब देखिए जो मैं आपसे कह रहा था, हाँ एक्टिव पैसिव हो गया। Now this method is adopted when the land can not be prepared for surface method. जब आप लैंड को सरफेस मेथड्स के लिए प्रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है, तो वहां पर आप यूज़ करोगे। स्लोप्स बहुत ज़्यादा हैं तब आप इसको यूज़ करोगे। टोपोग्राफी अगर इरेगुलर है, कहीं ऊबड़ खाबड़ जगह है तब, सॉइल अगर इरोजिव है तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सॉइल इज एक्सेसिवली परमेबल और इम्परमेबल, दोनों ही केसेस में याद रखिएगा। अगर सॉइल बहुत ज़्यादा परमेबल है तो क्या होता है, आप उसे वाटर दोगे भी तो वो वाटर बहुत तेज़ी से क्या हो जाएगा, डीप परकोलेशन हो जाएगा रूट जोन डेप्थ में, मतलब उस जहाँ पर पौधों की जड़ें हैं वहाँ पर पानी रुकेगा ही नहीं, एक्सेसिवली परमेबल। और अगर इम्परमेबल है तब भी दिक्कत है, पानी जो है वो सरफेस पर ही, ठीक है, पानी, हाँ, तो और इम्परमेबल है तो भी वाटर क्या हो जाएगा, आगे चला जाएगा। तो वहाँ पर आप दोनों जगह पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, एक्सेसिवली परमेबल के लिए भी और इम्परमेबल मतलब लेस, ठीक है, less. Now depth of soil is shallow over gravel और sand, when seepage loss is more, when fertilizers and ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। क्या होता है, आपने देखा होगा गांव में वो जो दवाई छिड़की जाती है, तो दवाई छिड़कने के लिए क्या होता है इस मेथड के थ्रू कि आपको जो मतलब पेस्टिसाइड्स वगैरह छिड़कना है, इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, उनके लिए अलग से मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, इसी पानी में मिला दो। तो स्प्रिंकलर्स के थ्रू ही आप क्या कर सकते हैं, इंसेक्टिसाइड्स और फर्टिलाइज़र भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो वो आपके पास टाइम एनर्जी सेव हो जाएगी। And the availability of water is difficult, क्योंकि इसकी पानी की एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, तो इस वजह से कम पानी में भी काम यहाँ से चल जाएगा।
ठीक है सर, आपके नोट्स पीडीएफ कहाँ मिलेंगे? सब जो है वो टेलीग्राम में शेयर करता जा रहा हूँ और कर लेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A sprinkler system is be is to be provided to apply water at the rate of 1.25 centimeter per hour. कोई स्प्रिंकलर है जो 1.25 सेंटीमीटर पर आवर के रेट पर वाटर सप्लाई कर रहा है। To 186 to 186 meter long sprinkler lines are required. 16 sprinklers are spaced at 12 meters interval on each line. ठीक है, तो 16 स्प्रिंकलर हैं और उनके बीच की स्पेसिंग जो है वो आपको 12 मीटर दे रखी है। The spacing between lines is 18 metre. The required capacity of a sprinkler system will be. Telegram का डिस्क्रिप्शन जो है, टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन जो है वो आपको मिल जाएगा वीडियो के लिंक, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, तो यहाँ पर बस आप एक गिवन डेटा लिख लो, क्योंकि इसके लिए आपको एक फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, उस फॉर्मूले को डायरेक्टली आप यूज़ करेंगे तो देख लीजिएगा सोल्यूशन में, इसके बुक में नहीं मिलेगा आपको ये फॉर्मूला। तो किसी इंडिविजुअल स्प्रिंकलर का जो डिस्चार्ज होता है वो इस फॉर्मूले के थ्रू दिया जाता है, Q is equals to S T into S M into I upon three sixty, जहाँ एस टी जो होता है वो होता है spacing of sprinkler along laterals. ठीक है, एस एम जो होता है वो होता है spacing of laterals along the main, तो ये मेन हो जाएगा, यहाँ पर आपके पास ये लेटरल हो जाएंगे, तो S T spacing of sprinkler along laterals, तो यहाँ पर इस तरीके से आपके पास स्प्रिंकलर लगे होंगे, उनकी स्पेसिंग आपके पास जो है वो एस टी दी होगी, और ये जो डिस्टेंस हो जाएगी ये आपके पास क्या हो जाएगी, एस एम हो जाएगी, और आई क्या हो जाएगा, ऑप्टिमम एप्लीकेशन रेट हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, एक स्प्रिंकलर का डिस्चार्ज आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो डिस्चार्ज आया है वो आपके पास point seven five litre per second पर स्प्रिंकलर आ गया। अब सिस्टम की कैपेसिटी क्या हो जाएगी, total discharge of all sprinkler. तो एक स्प्रिंकलर का आपको मालूम है, तो टोटल स्प्रिंकलर अगर आपको पता है तो आप क्या कर देंगे, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, चलिए, तो ये फॉर्मूले से आपको इसको करना है। बाकी अभी इसका फॉर्मूले का ओरिजिन क्या है मुझे नहीं पता, मिल जाएगा तो आपको बता दूंगा। <laughs> चलिए आगे देखिएगा, which is not a method of controlled flooding in irrigation method.
तो which is not a method of controlled flooding, कौन सा मेथड जो है वो कंट्रोल्ड फ्लडिंग नहीं है? Contour, ring basin, check basin, border strip. तो चेक बेसिन है, रिंग बेसिन है, बॉर्डर स्ट्रिप है, ये सारे के सारे क्या होते हैं आपके पास कंट्रोल फ्लडिंग टाइप के होते हैं। तो जो कंटूर मेथड होता है वो आपका कंट्रोल फ्लडिंग नहीं है, नहीं है। अच्छा, अब तो कोई सही में भी आके बोलेगा ना यहाँ पर आप लोगों को कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया या एडमिट कार्ड आ गया <laughs> तो थोड़ी देर तक तो आप लोगों का मन नहीं मानेगा कि हाँ है भी या नहीं है, ठीक है। तो देख लीजिएगा, contour farming is adopted in hilly areas. Contour farming कहाँ होती है? Contour farming is adopted in hilly areas where the land has steep slope. Here the land is divided into series of horizontal strip. वो सीढ़ीदार खेती हम लोग पढ़ते थे ना ज्योग्राफी में पहले कभी। तो here the land is divided into series of horizontal stirrups, strips, stirrups, अभी आरसीसी का असर नहीं जा रहा, ठीक है। तो which are known as terraces, small bounds are provided at the end of each terrace to held water up to the required depth. Controlled flooding are subdivided into following types: free flooding, basin, check flooding, border, zigzag, ये सारे मेथड तो इसके अंदर नहीं आएगा। अगला सवाल, percentage of water available on earth that is saline. Saline water का मतलब क्या होता है? खारा पानी, यानी कि जिसमें बहुत ज़्यादा मिनरल्स हैं या कहिए सॉल्ट है, तो सॉल्टी वाटर। तो ये तो सबको पता ही है कितना है, 97% वाटर जो है वो आपका सॉल्टी है, रिमेनिंग 3% जो है वो हाँ स्टेप फार्मिंग। चलिए, तो आंसर क्या रहेगा, 97%। अगला सवाल, which of the following has the maximum water application efficiency? Maximum water application efficiency. Water application efficiency क्या होता है? What is water application efficiency? Water application efficiency था आपके पास water stored in root zone upon क्या, वाटर डिलीवर्ड, वाटर डिलीवर्ड, ठीक है, तो वाटर डिलीवर्ड। तो यहाँ पर सब सरफेस इरिगेशन में क्या देते हैं हम, वाटर, हम वाटर प्रोवाइड ही किसको करते हैं। एक सेकेंड यार वेट कीजिएगा, बार बार ही एक नंबर से कॉल आ रहा है, पता नहीं क्यों कर रहे हैं भाई साहब।
हाँ जी, अब ये अपने ही स्टूडेंट है भाई साहब, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि इस समय क्लास चल रही है। अब बार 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 कॉल कर रहे हैं तो लगेगा यार पता नहीं क्या है। चलो, तो क्या आंसर होगा इसका? तो अब आप देखिएगा सब सरफेस इरिगेशन में क्या कर रहे हो आप, जो वाटर डिलीवर कर रहे हो वो डायरेक्टली रूट जोन एरिया में दे रहे हो, तो क्या होगा, ऐसे तो सारा का सारा पानी क्या होगा, रूट जोन को ही मिलेगा। तो इसलिए सब सरफेस इरिगेशन में आपकी एफिशिएंसी जो होगी वो मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम होगी। ठीक है, तो आंसर जो होगा वो डी ही होगा। आंसर क्या होगा, डी होगा। क्लियर है? चलिए अब पढ़ लेते हैं हम लोग सब सरफेस इरिगेशन क्या होता है। This method consist of supplying water directly to the root zone of the crop. The maximum water application efficiency occur this in, in this irrigation. Sprinkler क्या था? It consist of applying water in the form of spray. Drip irrigation क्या था? It is also called trickle irrigation. Trickle, drip water जब वो ड्रॉप्स, ड्रिप्स, ड्रॉप्स की फॉर्म आएगा तो ट्रिकलिंग करता हुआ। Water is applied in the form of drops near the base of the plant. तो याद रखिएगा सब सरफेस में और ड्रिप में डिफरेंस है। सब सरफेस में क्या होता है, पाइपलाइंस के थ्रू परफोरेटेड पाइप्स होते हैं, उनके थ्रू सीधे सीधे रूट जोन में पानी दिया जाता है। जबकि ड्रिप इरिगेशन के थ्रू क्या होता है, एक सर्टेन हाइट से ड्रॉप्स की फॉर्म में पानी जो है वो सीधे डायरेक्टली रूट जोन को ही मिलेगा इससे भी, बट ये सब सरफेस से क्या है, थोड़ा सा डिफरेंट है। सब सरफेस मतलब सरफेस के नीचे, सब सरफेस मतलब सरफेस के नीचे, अंडरग्राउंड कह लीजिए आप, अंडरग्राउंड, ठीक है, अंडरग्राउंड। और सरफेस इरिगेशन जो होगा जहां पर पानी आप सरफेस के ऊपर दे रहे हैं। In this method water is applied from one end of farm land on the top surface and it flow due to gravity, gravity covering the complete area of farm, ठीक है। Now salinity in soil, ठीक है, मिट्टी में क्या हो जाता है, बहुत सारे सॉल्ट्स आ जाते हैं और सॉइल की वजह से, सॉल्ट्स की वजह से क्या होता है, मिट्टी का जो उपजाऊपन है, जो फर्टिलिटी है, तो वो क्या होती है, रिड्यूस होती है। बड़ा अजीब सा चल रहा है एग्जाम का। मुझे कहीं से इंफॉर्मेशन मिली कि सर 90% चांस है कि एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो रहा है। चलो, पहले तो मिला 100% की हो रहा है, बहुत रिलायबल सोर्स से। फिर मैंने उस रिलायबल सोर्स से बात की तो पता चला कि हाँ सर हो रहा है, लेकिन 90% चांस है, 10% है कि अभी भी हो सकता है। ओके, फिर इधर मैंने थोड़ा सा इधर उधर के जो ग्रुप्स वगैरह हैं टेलीग्राम पर और कहीं जगह, वहाँ देख रहा हूँ हर जगह आ रहा है कि भैया आज एडमिट कार्ड आ रहा है, कल एडमिट कार्ड आ रहा है, परसों आ रहा है। तो इस समय इतनी दिमाग के <laughs> इतना कंफ्यूज कर रखा है लोगों ने, कोई कह रहा है मीटिंग चल रही है, कोई कह रहा है कुछ हो रहा है, जिसकी जो मर्जी वही हो रहा है। तो अब इसलिए आप कुछ नहीं कह सकते, वेट करते रहो, ठीक है, वेट करते रहो। लेकिन हाँ, जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, छात्रों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ हो रहा है। अभी तक तो सिर्फ भविष्य के साथ खिलवाड़ करते थे, अब भावनाओं के साथ भी खिलवाड़ रहा है। एग्ज़ाम करवाना है तो बता दो, एक एडमिट कार्ड दे देना तुम चार दिन बाद, लेकिन बता तो दो कि हम तेरह तारीख को ही लेंगे पेपर, ठीक है। चलो हाँ, सब मिले हुए हैं सब। चलिए, तो क्या सवाल है? हम्म। तो जो सॉल्ट्स हो जाते हैं वो क्या कर देते हैं, सॉइल को इनफर्टाइल बना देते हैं, वहाँ उसका उपजाऊपन जो है वो खत्म हो जाता है। और किसके थ्रू देखते हैं, एस ए आर के थ्रू, सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशो। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, the maximum application rate by sprinklers is limited by, the maximum application rate by sprinklers is limited by, ठीक है। अब ये सवाल हमने पहले भी किया है, ठीक है। तो ये तो देख रहे हो कितना फर्जी sprinkler, the quantity of water available. अब इसके दो ऑप्शंस थे हमारे पास, एक the infiltration capacity of the soil और दूसरा प्रीवेलिंग विंड वेलोसिटी। तब एक्चुअल में ये दोनों ही अपने आप में जो आंसर है वो एक तरीके से सही है, बट बात यह कि सर एग्जाम में चूज किया जाए तो किसे चूज किया जाए, ठीक है, ये मेन। एक सेकेंड वेट कीजिएगा, मुझे ज़रा एक शब्द का मीनिंग जो है ज़रा गूगल करके समझना है, फिर मैं आपको इस क्वेश्चन का और अच्छे तरीके से आंसर बता पाऊंगा। एक सेकेंड बस वेट कीजिएगा। तो बुक में तो इसका आंसर ए ही होगा, हाँ बुक में तो इसका आंसर ए ही दिया हुआ है, है ना, इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी ऑफ सॉइल।
हाँ जी, तो क्या आंसर होगा इसका आपके हिसाब से? तो हम्म, तो आंसर इसका जो है वो बी ही होना चाहिए, बिकॉज इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी का इफेक्ट तो बाकी तरह के इरिगेशन पर भी होता है। हालाँकि हाँ, नो डाउट इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी का इफेक्ट स्प्रिंकलर्स पर भी पड़ता है। क्यों पड़ता है स्प्रिंकलर्स पर? क्योंकि इन्फिल्ट्रेशन रेट बहुत स्लो है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वाटर सरफेस पर ही रह जाएगा जब, और क्या होगा, पानी को ग्राउंड के अंदर जाना, रूट जोन्स में जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पानी जो है वो जड़ें वहीं से लेंगी, पता चला वहाँ तक जा ही नहीं रहा, इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी लो है, तो उसका इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर बहुत तेज़ हवाएँ चल रही हैं तो वो हवाएँ क्या करेंगी, पानी को अपने साथ लेके उड़ जाएंगी, तो पता चला इन्फिल्ट्रेशन की बात तो बाद में जाएगी, पहले पानी ज़मीन पर तो पहुँचे, ठीक है। और प्रीवेलिंग मतलब बहुत तेज़, तो जब बहुत तेज़ हवा चल रही होगी तो पानी ज़मीन पर ही नहीं पहुँचेगा, पहले ही उड़ जाएगा, और इसके साथ साथ इवोपरेशन रेट भी ज़्यादा हो जाएगा, तो ट्रांसपिरेशन का तो नंबर ही नहीं आएगा। तो आंसर इसका बी ही होना चाहिए, आंसर बी ही होना चाहिए, ठीक है। Next question, which of the following methods of irrigation do not use open ditches for water delivery? इनमें से कौन सा मेथड ओपन डिचेस यूज नहीं करता है इरिगेशन के लिए? Sub irrigation, trickle irrigation, furrow irrigation, check irrigation. तो ट्रिकल इरिगेशन क्या था? हाँ, तो ट्रिकल इरिगेशन, लेकिन वो कौन से भाई साहब थे, ऊपर चला गया कमेंट, वहाँ पर वैसा है नहीं ना, तो हम ये कह नहीं सकते वहाँ पे, ठीक है। हाँ, तो ट्रिकल इरिगेशन, ठीक है, इसके लिए हमें डिचेस बनाने की ज़रूरत नहीं है, ड्रॉप इरिगेशन भी आप इसको बोलोगे। ट्रिकल इरिगेशन जो है वो ड्रॉप इरिगेशन का ही दूसरा नाम है। अगला सवाल, इन एरिड एरियाज, एरिड मतलब जहाँ पानी बारिश वारिश कम होती है, इन एरिड एरियाज, शुष्क इलाकों में, विद अनइवन लैंड सरफेस, ऊबड़ खाबड़ जमीन है, most suitable method of irrigation, सबसे बढ़िया मेथड कौन सा होगा? Basin method, furrow irrigation, check flooding या स्प्रिंकलर। तो अगेन आंसर आपको मालूम है क्या देना है, स्प्रिंकलर ही देना है। अनइवन लैंड सरफेस पर स्प्रिंकलर मेथड जो है वो बढ़िया है। So again sprinkler method consist of applying water in form of sprays. This method is adopted when the land can not be prepared for surface method, slopes are excessive, topography irregular, soil is erosive, soil is excessively permeable और इम्परमेबल। ठीक है, अब यहाँ से भी एक कॉन्सेप्ट और निकल के आता है। अभी स्प्रिंकलर का ही जो पिछला वाला सवाल था, ये लाइन मैंने बुक में भी पढ़ी है और यहाँ पर भी लिखी है कि एक्सेसिवली परमेबल होता है तो वहाँ पर भी स्प्रिंकलर यूज़ करना चाहिए, और लेस परमेबल है तब भी। तो लेस परमेबल होने का मतलब या इम्परमेबल होने का मतलब क्या है कि इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो है वो सॉइल की कम है। तो यहाँ तो बता रहा है कि यहाँ पे करना चाहिए, करना चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स अभी हमने पीछे पढ़े थे। अगला सवाल, the suitable method for irrigating highly modulating land. Highly modulating मतलब अगेन वही ऊबड़ खाबड़ जगह होगी, तो कौन सा मेथड यूज करेंगे आप लोग? Drip irrigation, furrow, sprinkler, none of. UPPSC में दो बार ये पूछा गया, 2011 में और 2016 में। <coughs> राकेश कुमार कह रहे हैं सर एग्जामपुर में आप अब नहीं हैं क्या? नहीं भैया हम नहीं हैं। सोनी जी जितना पानी होगा उसको इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्या करें, ठीक है। बुक नेम प्लीज़, बेटा ये बुक का नाम मत पूछो, डिप्रेशन में आ जाओगे, एग्जाम टाइम है, सवाल कर लो। तो आंसर क्या होगा अगेन आपका, स्प्रिंकलर इरिगेशन, ठीक है। तो वही सारे sprinkler, in this method the irrigation water is applied to the land in the form of spray, somewhat as in ordinary rain through a network of pipes and pumps. It can be used for all the crops except rice and jute and for all the soils except very heavy soils. Very heavy soil का मतलब होता है soil with very low infiltration rate. तो लाइट सॉइल का मतलब क्या होता है, जिनका इन्फिल्ट्रेशन रेट ज़्यादा है, और हैवी सॉइल का मतलब क्या होता है, soil with very low infiltration rate, ठीक है। तो जिन सॉइल का इन्फिल्ट्रेशन रेट लो होगा उनका हम लोग हैवी सॉइल बोलेंगे, और जिनका ज़्यादा होगा उनको लाइट बोलेंगे। Best suited for very light soils as deep percolation losses are avoided, ठीक है। तो लाइट सॉइल में क्या होगा, फिल्ट्रेशन रेट बहुत ज़्यादा होगा, तो अगर हम आप फ्री फ्लडिंग टाइप कर दोगे तो पानी का क्या हो जाएगा, डीप परकोलेशन हो जाएगा। तो स्प्रिंकलर इरिगेशन से पानी जिस रेट से ज़मीन में जाता है उतने ही रेट से वो क्या होता है, इवेपो ट्रांसपिरेशन में यूज़ होता है। तो आते जाओ खाते जाओ, ठीक है। तो लॉसेज अवॉइडेड। लाइट सॉइल्स मतलब these soil drain quickly after rain and watering. It is used mainly by cultivators for tea, coffee and vegetables etcetera.
ठीक है, हाँ, नाउ अगला, हम्म, हम्म। तो ये तो हो गया आपके किसके बारे में, ये सारे पॉइंट्स हो गए स्प्रिंकलर इरिगेशन के बारे में। नेक्स्ट है आपका ड्रिप इरिगेशन मेथड या ट्रिकल इरिगेशन, इसमें भी पढ़ लेते हैं। इट इज़ मैंने इसलिए देखो थ्योरी जो है वो वहाँ पर नहीं की है, ठीक है, ज़्यादा बस थ्योरी आपको नाम नाम से हेडिंग बताई, क्योंकि क्वेश्चंस मैंने इस हिसाब से सेलेक्ट किए हैं कि सेम थ्योरी डिटेल में क्या होगी आपके क्वेश्चंस के साथ होती जाएगी, ठीक है। तो अब इसमें हम लोग क्या कर लेंगे, फिर दोबारा सारा पढ़ डालेंगे ड्रिप इरिगेशन मेथड या ट्रिकल इरिगेशन। तो it is one of the ठीक है, least method of irrigation which is becoming increasingly popular in areas with acute scarcity of irrigation water and salt problems. In this method, water and fertilizer is slowly and directly applied to the root zone of the plants in order to minimize the losses due to evaporation and percolation. This is achieved with the help of specially designed emitter and drippers. ठीक है, ये भी अभी आगे आएगा क्वेश्चन, उसमें मिल जाएगा एमिटर्स के types. It is best suited for raw, raw crops and orchards such as tomatoes, groundnut, citrus melon, etcetera. इसके लिए आप क्या यूज़ करेंगे, ड्रिप इरिगेशन या ट्रिकल। फिर आता है आपके पास फरो मेथड और फरो इरिगेशन। इस पर भी कई बार एग्जाम में सवाल पूछा हुआ है। In this method water is applied to the land to be irrigated by a series of long narrow field channels called furrows, बरहा बोलते हैं हिंदी में, furrows, which are dug in the land at regular interval. The water flowing in the narrows infiltrates into the soil and spreads laterally to irrigate the land between the furrows. The crops are usually grown on the ridges. Ridges बनाई जाएंगी, उनके ऊपर पौधे जो है वो लगाए जाएंगे। It is commonly used for raw crops such as maize, cotton, potatoes. आलू के लिए हम सबसे ज़्यादा हम देखते हैं। शुगर केन के लिए खैर नहीं करते हैं, शुगर केन में कर भी सकते हो, हालांकि मैंने जहाँ पर देखा है जो भी शुगर केन के खेत हैं उसमें तो फ्री फ्लडिंग टाइप का ही होता है, ऐसे पूरे खेत में लगा दिया जाता है गन्ना। शुगर बीट, चुकंदर हो गया, ग्राउंड नट, टोबैको एक्सेट्रा, उस सब के लिए। राइस थोड़ी ना स्प्रिंकलर से होता है, कहाँ लिखा है राइस स्प्रिंकलर से? राइस में तो पानी भरना पड़ता है, नहीं करता उसके। अरे रिजेस मतलब क्या होता है, इस तरीके का होता है, ग्राउंड को इस तरीके से बनाया जाता है, वेवी नेचर में इस तरीके से बनाया जाता है। इसमें क्या होता है, पानी भर रहा होता है, यहाँ पर क्या होता है, पानी चलता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, पौधे लगाए जाते हैं, तो उन पौधों की जड़ें कहाँ होती हैं, यहाँ तक जाती हैं। फिर यहाँ पर ये पौधे होंगे, पौधों की जड़ें जो होंगी वो यहाँ तक जाएंगी। गांव नहीं गए क्या कभी? हाँ, गांव नहीं गए कभी? यहाँ से ये इस तरह से जड़ें होती है, तो पानी क्या होता है यहाँ पर इस तरीके से इन्फिल्ट्रेट करता है, यहाँ इस तरह से, तो पूरे ग्राउंड में पानी नहीं बहाना पड़ता। तो यहाँ पर जड़ें हैं, इनको यहाँ से पानी मिल जाता है, ठीक है। तो ये पौधे जो है ये होता है। तो ये आपके पास रिज हो जाएगी, रिज मतलब क्या, ऊपरी हिस्सा रिज हो जाएगी, ये आपके पास वैली हो जाएगी, ये ड्रे, ये आपके पास ओपन चैनल हो गया, ये आपके पास रिज हो गई, रिज पे आपने पौधे लगा दिए।
ठीक है, चलिए next, hmm, out of total liquid water on earth the brackish water, brackish और सेलाइन जो है वो सेम सेंस में यूज होते हैं। तो ब्रेकिश और सेलाइन जो होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम सेंस में आपका यूज होता है, ठीक है। तो अगेन ये भी कितना होता है, अबव 95%, कितना होता है, अबव 90%, 95। हम्म। अभी एक नया मेथड आया था, मैंने कहीं पर देखा था, अ, उसके लिए, अ, गन्ने के लिए। पहले गन्ना लोग ऐसे ही लगा देते, अब जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसके अंदर क्या कर रहे हैं, इस तरीके से सर्कुलर डिचेस बनाए जा रहे हैं, मतलब बेसिन बनाए जा रहे हैं सर्कुलर इस तरह से, ठीक है। ये बना दिया आपने और ये बना दिए, ये आपने बना दिए। अब इसके अंदर गन्ने के टुकड़े जो हैं वो इस तरीके से लगाए जा रहे हैं। तो इससे क्या होगा, अब गन्ना ऊबड़ खाबड़ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर ये इस तरीके से झुंड में होगा और इसको यहीं पर क्या कर दिया जाएगा, बांध दिया जाएगा। तो इसको इरिगेट करने में, इसको काटने में दिक्कत नहीं होगी और आपका इसके अंदर क्या होगा, फ्री मूवमेंट भी जो है वो किसान का बना रहेगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। अभी कुछ टाइम पहले मैंने कहीं देखा था, अब ये पता नहीं हो सकता पहले से ही कर रहे हो। खैर अगला सवाल, the most suitable method of irrigation for areas having low rainfall and strong winds. अब लो रेनफॉल है और स्ट्रॉन्ग विंड्स है। अब समझ लीजिए यहाँ पर इस क्वेश्चन से भी क्लियरली इंडिकेटेड है कि लो रेनफॉल होती है तो हम लोग स्प्रिंकलर मेथड यूज करते हैं, बट उसने क्या कर दिया, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग विंड लिख दिया। इसका मतलब स्ट्रॉन्ग विंड से कहने का मतलब है कि भैया स्प्रिंकलर को यूज़ मत करो। वैसे आप स्प्रिंकलर यूज़ कर सकते थे लेकिन स्ट्रॉन्ग विंड है इसलिए स्प्रिंकलर यूज़ मत करो। तो अब यहाँ पर क्या यूज़ कर लेना, ड्रिप इरिगेशन कर लेना। तो ये सवाल भी हमारे उस पीछे वाले सवाल का जवाब था जहाँ हमें डाउट था ड्रिप में और स्प्रिंकलर में, ठीक है। तो इसी सवाल से क्लियर हो जाता है कि वहाँ पर जो स्प्रिंकलर जो आंसर दे रहे हैं लोग, वो स्प्रिंकलर, हाँ, जो इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी वाली बात कर रहे थे उसका आंसर विंड ही होना चाहिए था, ठीक है। तो क्लियर हो गया। तो ड्रिप इरिगेशन, क्योंकि स्ट्रॉन्ग विंड की वजह से स्प्रिंकलर यहाँ पर इफेक्टिव नहीं होगी, नहीं होगी। सो ड्रिप इरिगेशन के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, इसमें कोई अगर एक्स्ट्रा पॉइंट होगा तो नहीं है कोई भी एक्स्ट्रा पॉइंट। अगला सवाल, सर प्लीज़ स्ट्रक्चर का मैराथन, बेटा स्ट्रक्चर का मैराथन, स्ट्रक्चर का एक एक कॉन्सेप्ट मैं कल से जो 11 बजे सेशन लेके आ रहा हूँ आपके लिए, एक एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से मैं आपका क्वेश्चन के थ्रू करवा दूँगा, अलग से मैराथन की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। और ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी मैं करवा दूँगा, बट फिलहाल आप कल से 11 बजे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन में आइएगा, उसमें आप ये देखेंगे कि वो क्वेश्चन प्रैक्टिस कम कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्लासेस ज़्यादा होंगी। जिसने अभी तक, मान लो जिसको अभी तक डिटर्मिनेसी इनडिटर्मिनेसी समझ में नहीं आया, जैसे मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन समझ में नहीं आया, जैसे आईएलडी समझ में नहीं आया, तो कल की जो वो क्लास करेगा तो डेली वो एक एक दो दो टॉपिक आपके दोबारा से कवर होते रहेंगे और टोटल हम लोग उसको ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ेंगे आगे, ठीक है। अगला सवाल, sprinkler irrigation is an irrigation method for which the following statements are made. It requires elaborate preparation of land before irrigation. भैया लैंड प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ती स्प्रिंकलर में, कैसी भी मिट्टी हो, मतलब कैसी भी जमीन हो, उबड़ खाबड़ हो, कुछ हो, पौधे लगाओ, सप्लाई करते हो, ये पहला गलत हो गया। It leads to excessive irrigation and water logging. अरे पानी भरते ही नहीं है तो वाटर लॉगिंग कहाँ से होगी, कम कम पानी। Initial investment and power requirement is high, ये बात तो बिल्कुल सही है। Strong wind will disrupt requirement, ठीक है, डिसरप्ट रिक्वायरमेंट इज हाई, ये बात भी सही है, स्ट्रॉन्ग विंड से प्रॉब्लम होगी स्प्रिंकलर में, ठीक है। तो इसका मतलब इसमें दो स्टेटमेंट करेक्ट हुए हमारे। अच्छा, और पूछ भी क्या रहा है कि नंबर ऑफ स्टेटमेंट, तो आंसर क्या हो जाएगा C, only two statements are correct, ठीक है, only two statements are correct. अगला सवाल, Which of the following combination of multiple uses will result in most optimum utilization of available water resource? ठीक है, तो क्या आंसर होगा इसका? Water supply, irrigation, flood control, hydro power, water supply, irrigation और नेविगेशन। तो कुछ बच्चे इसका आंसर सी दे रहे हैं, कंफ्यूज कर दिया सर, काहे कंफ्यूज कर दिया भैया? देखो भैया, सबसे बड़ा जो वाटर रिसोर्सेज का यूज होता है वो इरिगेशन होता है। आप जो भी कैनाल बनाते हो सबसे पहला पर्पज उसका इरिगेशन होता है। क्या सी में आपको कहीं पर भी इरिगेशन दिख रहा है? हाँ, मछली पाल के कितना कमा लोगे? तो सी तो आंसर वैसे ही नहीं होगा, इरिगेशन ही नहीं है, ये भी नहीं होगा। ए और बी में देखना है। अब ए के सारे के सारे कंपोनेंट बी में आएँगे तो हाइड्रो पावर, पहले पावर बना लो बाँध बना के, फिर पानी को वाटर सप्लाई के लिए इस्तेमाल कर लो, इरिगेशन के लिए इस्तेमाल कर लो और नेविगेशन के लिए कर लो डाउन स्ट्रीम साइड में, है ना। तो आंसर बी होना चाहिए, सी क्यों दे रहे हो? हम्म, बी होना चाहिए आंसर।
तो वाटर रिसोर्स, इसका आंसर क्या बी तो है, वाटर रिसोर्सेज, हाइड्रो पावर, उसके बाद में वाटर सप्लाई, इरिगेशन, नेविगेशन, क्योंकि रिजर्वायर बनाना पड़ेगा ना। और याद रखिएगा फ्लड कंट्रोल वास्तव में कोई वाटर रिसोर्सेज का यूज़ नहीं है। Flood control is not the use of water resources. Flood control तो आप डैमेज के लिए बचाने के लिए कर रहे हो, उस पानी का यूज़ थोड़ी ना है फ्लड कंट्रोल के। हाँ गांव में पालते हैं मछली भाई साहब, हम लोग यहाँ सरकारी नौकरी के चक्कर में पड़े रहते हैं। आप, आप ये बहुत अच्छी अच्छी पी एस यूज़ में वर्क करने वाले लोग जिनके पास थोड़ी सी डिफरेंट, उन्होंने पी एस यूज़ में दो चार साल नौकरी की, पैसा कमाया, गांव लौटे, अब क्या कर रहे हैं, डिफरेंट तुलसी की खेती कर रहे हैं। तुलसी की खेती, तुलसी और एलोवेरा, एलोवेरा इस तरह की खेती कर रहे हैं, ये बहुत महंगा बिकता है, ठीक है। इसके अलावा मछली पालन, तालाब वगैरह बना रहे हैं, मछली पाल रहे हैं, है ना, मतलब खुद क्या पाल रहे हैं, पलवा रहे हैं, मतलब पैसा है तो लगवा रहे हैं, पर लेकिन उसको यूज़ कर रहे हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो अलग चलिए, I H P stands for, तो क्या भैया इसका, international hydrologic programme, international hydrologic programme. अगला सवाल, the first watering given to a crop when the crop is a few centimetres high. तो देखो, एक तो हम क्या करते हैं कि जब खेत में कोई पौधा लगाना होता है, बीज लगाना होता है, उसके पहले ही सिंचाई की जाती है, पानी दिया था, उसको बोलते हैं पलेवा, अंग्रेजी में पैलियो, ठीक है, पेलियो मत कर दियो भैया, ठीक है, तो पलेवा, पलेव, तो पलेव इरिगेशन हो गया आपके पास। ये क्या हो गया, बीज लगाने से पहले। जब पौधा थोड़ा सा आठ दस सेंटीमीटर बड़ा हो जाता है, उस समय क्या होता है, उसकी पानी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हाई होती है, और उस समय जो हम लोग वाटर देते हैं वो होता है कोर वाटरिंग, और जितने समय के लिए दिया जाएगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, कोर टाइम, है ना, कोर टाइम। तो कोर वाटरिंग इंपॉर्टेंट है ये। अगला, sprinkler irrigation is not suitable, ठीक है, किसके लिए सुइटेबल नहीं है, तो राइस के लिए सुइटेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि राइस में हमें क्या करना पड़ता है, पानी को भर कर रखना पड़ता है। चलिए अगला सवाल, trickle irrigation is also known as, trickle irrigation को हम लोग क्या करते हैं, ड्रिप इरिगेशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ड्रिप इरिगेशन या ट्रिकल इरिगेशन आपको बता ही दिया, सब सरफेस जो होगा वो अंडरग्राउंड होगा।
तो मेरे ख्याल से शायद इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो ख़त्म हो गए। चलो अभी है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देख लीजिएगा भैया। मतलब हेमंत जैसे कह रहे हैं सर केतन सर की याद दिला दी आज आपने, पहले इरिगेशन की स्पेलिंग गलत कर दी और अब ये पैलियो, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा इसमें तुम बेइज्जती मेरी कर रहे हो या केतन सर की कर रहे हो? <laughs> क्या भैया इसमें बेइज्जती मेरी कर रहे हो या केतन सर की कर रहे हो, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, तो क्या कहना चाह रहा है कि condition favouring the adaptation of sprinkler irrigation कहाँ यूज़ करते हैं, when the water is available with difficulty and scarce, बात तो सही है। When the water table is low, okay. When the land soil is excessively permeable और when the soil is highly impermeable, okay. ठीक है, सारे पॉइंट सही लग रहे हैं। When the water is available with difficulty and when the land soil is excessively permeable और when the soil is highly impermeable, तो आंसर डी होगा क्योंकि ए भी सही है बी भी सही है, उसने बोथ करने के बजाय दोनों को कंबाइन करके यहाँ लिख दिया, तो आंसर क्या हो गया, डी हो गया। ठीक है, हम्म। अगला सवाल, धन्यवाद रेशु जी। अगला सवाल, हाँ, तो in drip irrigation system which one of the following emitters is not based on definition by American Society of Agriculture. ये भूल जाते हैं कि हम इंडिया वाले हैं, अमेरिकन सोसाइटी के हिसाब से क्यों पढ़ेंगे, इंडियन सोसाइटी के हिसाब से पूछो, सवाल ही गलत है, बताओ यार। हाँ? अच्छा, इंजीनियरिंग सर्विसेज का सवाल है, अरे भाई साहब मैं भूल गया था, ईएससी का सवाल है, अब तो ये तो पूछेंगे भाई बाहर का, कोई बात ठीक है। तो in drip irrigation system which one of the following emitters is not based on definition by American Society of Agricultural Engineering. ठीक है, तो कौन सा नहीं है इनमें से, ठीक। तो हमें, हमें क्या पता इसका क्या है, तो हमें पढ़ना पड़ेगा, तो पढ़ना पड़ेगा, तो देख लो भैया, लेकर आए हैं आपके लिए इसीलिए। तो as per A S A, American Society of Agriculture Engineers, emitters are small micro irrigation dispensing devices, ठीक है, जहाँ से वाटर रिलीज होगा, design to dissipate pressure and discharge of small uniform और trickle of water at a constant rate. Different types of emitters, emitter मतलब जहाँ से वाटर निकलेगा एमिट करेगा, सिंपल सी बात है। तो ये होता है लॉन्ग पाथ एमिटर होता है, मल्टी आउटलेट एमिटर होता है, सिंपल एमिटर होता है, नोजल टाइप एमिटर होता है, लीकिंग लेटरल टाइप एमिटर होता है, लेकिन पल्सेटिंग टाइप का एमिटर जो है वो नहीं होता। इन पल्सेटिंग एमिटर, हाँ, या pulsating emitter discharge will not be constant, that's why it is not recommended by A S E. तो पल्सेटिंग मतलब पल्स की फॉर्म में, वहाँ पे क्या होगा, डिस्चार्ज आएगा, फिर मतलब डिस्चार्ज बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा, फिर कम हो जाएगा, फिर बढ़ेगा, फिर कम, तो इसको रिकमेंड नहीं किया जाता है। मतलब रेसिप्रोकेटिंग पंप की तरह होगा, रेसिप्रोकेटिंग पंप की तरह होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल, When crops are grown on ridges running on the sides of the ditches, then the kind of irrigation adopted is called what? Furrow. ये तो बताया था अभी आपको, इस तरह वाले सिस्टम से, तो फरो, ठीक है। तो फरो मेथड और furrow irrigation, in this method water is applied to the land to be irrigated by a series of long narrow field channels called furrows, which are dug in the land at regular interval. The water flowing in the furrows infiltrates into the soil and spreads laterally to irrigate the land between the furrows. The crops are usually grown on the ridges between the furrows. Diagram बना के आपको दिखाया था। It is commonly used for rock, rock crops, crops such as maize, cotton, potatoes, sugarcane, groundnut, tobacco, etc. चलिए अगला सवाल, तो ये तो आपके सबसे काम का यही है। An irrigation project is called a major project if the culturable command area, तो छप गया होगा तुम्हारे दिमाग में, और ये तो कम छपा होगा, इसके साथ का जो दूसरा मामला है वो ज़्यादा छपा होगा, ठीक है। तो आंसर इज डी, 10,000 हेक्टेयर से अगर ज़्यादा होगा तो आपका क्या है, ये मेजर है।
ठीक है, 2000 से 10,000 के बीच में है तो मीडियम है, और 2000 से कम है तो क्या है, माइन मीडियम माइनर है ना, माइनर है। नाउ ये सवाल तो हो ही गया। अगला सवाल, ये थोड़ा अस्त्र शस्त्र की बातें कर लें। हम्म, Astra stands for advance sand technology in rural area, area advance sand technology rural area में क्या, application of science and technology in redevelopment of area, application of special theory in rural area में कौन सी स्पेशल थ्योरी लगा रहे भैया, application of science and technology, technology to rural area. तो मेरे ख्याल से यही सबसे सही लग रहा है, यही सही लग रहा है ना, application of science and technology to rural area, ठीक है, रूरल एरिया। तो लो फिर तुम्हारे काम का सवाल आ गया बेटा। बोलेंगे तेज बोलेंगे, जो बोल जहाँ पे ज़्यादा जरूरत होगी बोलने की वहाँ बोलेंगे, ठीक है। चलो अब मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट है सी सी ए, ठीक है, कल्चरेबल कमांड एरिया। तो मीडियम के लिए क्या बताया था आपको, 2000 से 10,000 हेक्टेयर, 2000 से 10,000 हेक्टेयर। अगला सवाल, <laughs> What percent of agricultural land is reliably irrigated in India as per 2010 World Bank data? अब देख लेना भैया, ये 2010 का सवाल 2017 में पूछा था, अब कोई नई रिपोर्ट आ गई हो तो देख लेना वर्ल्ड बैंक की, कभी फिर पूछ ला ले, ठीक है। तो इसको देख लो। हाँ, आंसर तो 35 ही है इसका। The total agriculture land in India is one sixty, 160 million hectares. According to World Bank, only about 35% of total agricultural land in India was reliably irrigated in 2010. ठीक है, 35% पर ही हम क्या है जिम्मेदारी के साथ पूरे पानी पहुंचा पाए हैं।
तो irrigation canals are generally aligned along क्या, तो watershed line. Watershed line क्या होती है? वाटर शेड लाइन को आप लोग रिज लाइन भी बोल सकते हो, वाटर शेड लाइन या रिज लाइन भी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, जो ये जो हाईएस्ट पॉइंट होता है इस तरीके से, तो किसी जगह पर जो हाईएस्ट पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होती है उसको रिज लाइन या वाटर शेड लाइन बोलते हैं। तो इस लाइन के थ्रू क्या होता है, पूरा एरिया दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। हिंदी में इसको बोलते हैं पन विभाजक रेखा, ठीक है। तो मैंने आईआईटी दिल्ली में इंटरव्यू दिया था एमटेक के लिए, तो वहाँ पर मुझसे पूछा था। तो इस तरीके से यहाँ पर देने से, इस कैनाल को यहाँ बनाने से फ़ायदा क्या होता है कि ग्रेविटी के थ्रू इसके दोनों साइड में पानी क्या जाएगा, अपने आप जाएगा, दोनों साइड में पानी जो है वो अपने आप जाएगा, ठीक है। तो रिज लाइन या वाटर शेड लाइन के अकॉर्डिंगली बनाएंगे तो अप, अपने आप दोनों साइड में जाएगा, ठीक है। तो वाटर शेड लाइन। अगला सवाल, the best alignment of an irrigation channel is one, ठीक है। इरिगेशन चैनल का बेस्ट अलाइनमेंट क्या होगा? Which follows a contour line, which encounters no drainage, which is always in heavy fillings to ensure speedy irrigation under gravity, which for most part follows a watershed, ठीक है। तो आंसर अगेन इसका भी क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। मोस्ट पार्ट किसको फॉलो करेगा, वाटर शेड लाइन को फॉलो करेगा, तो आंसर इसका भी हो जाएगा आपके पास D. In border strip method of irrigation the width of strip is, ठीक है, तो स्ट्रिप की विड्थ कितनी रखी थी हमने, in border strip method of irrigation the width of strip is, इसको देख लेना आप लोग, ठीक है।
इसका आंसर जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपका बी, टेन टू ट्वेंटी मीटर। तो बॉर्डर स्ट्रिप मेथड में land to be irrigated is divided into series of long narrow strips about 10 to 20 meter wide and 100 to 300 meter long, separated from each other by low levels और bunds। ठीक है, मतलब वही रिज जो बना देते हैं उसी तरीके का। And each strip is supplied water by the field channel. ठीक है, तो 10 टू 20 मीटर। ठीक है, अगला सवाल। अच्छा एक बात याद रखिएगा, इसके जो स्टार्टिंग के चैप्टर है ना इरिगेशन के, जैसे पहला दूसरा, इनमें क्वेश्चन ज़्यादा हैं क्योंकि छोटे-छोटे बहुत सारे पॉइंट्स हैं। अभी हम लोग कैनाल डिज़ाइन की बात करेंगे या डैम की बात करेंगे तो उनमें उतने क्वेश्चंस नहीं बनते क्योंकि लिमिटेड कॉन्सेप्ट्स हैं। ठीक है, चलिए। Well irrigation is a type of inundation irrigation, infiltration, lift या ग्रेविटी। तो भैया कुआँ है तो कुएँ में से पानी क्या करना पड़ेगा, मुझको भी तो लिफ्ट करा दे, ठीक है, थोड़ी सी तो लिफ्ट करा दे, तो लिफ्ट इरिगेशन। ठीक है, तो लिफ्ट इरिगेशन। अगला सवाल, depending upon the source from which the water is drawn, flow irrigation can be subdivided into, flow irrigation can be subdivided into, पूछिए विकास जी पूछिए। रिवर कैनाल इरिगेशन, रिजर्वायर और tank irrigation, combined storage and lift irrigation, combined storage and diversion. ठीक है, तो कंबाइंड स्टोरेज एंड लिफ्ट ये गलत है, क्यों? क्योंकि स्टोरेज जब हम करते हैं तो उसको लिफ्ट नहीं करना पड़ता, उसको डाइवर्ट करना पड़ता है। ठीक है, तो थर्ड जिनमें आ रहे हैं उन सबको आप काट दो तो आंसर आपका हो जाएगा बी। रिवर कैनाल, रिवर से कैनाल निकाल दी, reservoir tank irrigation, combined storage and diversion irrigation, तो वन टू का फोर, फोर टू का वन। ठीक है, तो आंसर शुड बी बी।
अगला सवाल ये, a canal which can irrigate only one side is known as, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ठीक है। इस बार इस सवाल के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ये देखो 2008 में आया है, 2013 वाले में नहीं आया है, इस बार इसके चांसेस हैं, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल सकता है। विकास कुमार कह रहे हैं सर UPPSC AE का एग्जाम टाइम पर होगा। <laughs> मनीष सिंह बघेल कह रहे हैं हेमंत जी आपके बेटे की डीपी है क्या? ठीक है। A canal which can irrigate only one side is known as, जल्दी बताइए सर, ए और बी में तुम लोगों ने गड़बड़ कर रखी है, कोई कह रहा है ए, कोई कह रहा है बी। सर आपने कहाँ से करी है इंजीनियरिंग? हमने करी है भैया दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से, दिल्ली यूनिवर्सिटी, जिसको अभी जानते हैं डीटीयू। तो देखिएगा भैया, a canal which can irrigate only on one side is known as, तो समझो कंटूर कैनाल इसको बोलते हैं। कंटूर में क्या होता है, देखो ये जैसे एक कंटूर है, ये आपके पास दूसरा कंटूर है, ये आपके पास तीसरा कंटूर है, ये आपके पास चौथा कंटूर है। मान लो इसकी हाइट है 100 मीटर, ये है आपके पास 98 मीटर पर, ये है आपके पास 96 मीटर पर, और ये है आपके पास 94 मीटर पर। ये कंटूर्स बन गए। अब मान लीजिए जो कैनाल है वो आपने इस कंटूर के अलोंग बना, इस कंटूर के अलोंग बनी हुई है फॉर एग्जांपल, ठीक है, कंटूर कैनाल। तो क्या होगा, जो वाटर जाएगा वो इसके इस साइड में तो जाएगा, क्यों इस साइड में कैसे जाएगा वाटर? इरिगेट कर रहा है ना, याद रखना इरिगेट करना है फील्ड में पानी। तो इधर क्यों जाएगा एक ही साइड में, क्योंकि इधर का जो लेवल होगा, इधर का जो ग्राउंड का लेवल होगा वो इससे क्या है कम, जबकि अपोजिट साइड में, जबकि अपोजिट साइड में जो लेवल है वो क्या है, हाई है। तो इस साइड में पानी जा नहीं सकता अपने आप। और कैनाल से हम लोग कैसे करते हैं, ग्रेविटी के थ्रू। तो ऐसी कैनाल जिनसे पानी एक ही तरफ सप्लाई किया जा सकता है उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटूर कैनाल बोलते हैं, कंटूर, ठीक है। अब साइड स्लोप क्या है उसको भी पढ़ लेते हैं। तो हम लोग सारी कैनाल एक एक करके पढ़ लेंगे, इसलिए आपके पास ये थ्योरी भी है, देखिए इसको पढ़ लीजिए, ठीक है, इसको पढ़ लीजिए, कोई बात नहीं, देख लेते हैं, जो भी डाउट होगा वो इससे क्लियर हो जाएगा। तो what is contour canal? A contour canal is the one which is aligned nearly parallel to the contour of the country.
It can irrigate area only one side as the ground level on the other side is higher. दूसरी साइड में ग्राउंड क्या हायर है और एक साइड में लोअर है, क्योंकि आपको मालूम है कंटूर एक तरफ बढ़ते हैं एक तरफ घटते हैं। It is not necessary to construct a bank on the other side. दूसरी साइड में आपको किनारा बनाने की भी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उधर जो है वो ज़मीन अपने आप ऑलरेडी क्या है, ऊंची है। Such a canal with only one bank is known as a single bank canal. When both the banks are provided it is known as double bank canal. ठीक है, फिर था आपके पास रिज कनाल और वाटरशेड कनाल। A ridge और watershed canal is the one which is aligned along the ridge और the natural watershed line. When the canal runs on a watershed, it can irrigate areas on both sides, on both sides, and hence a large area can be brought under construction. That is the canal has a higher command area. अब आती है आपके पास साइड स्लोप कैनाल। अब आपके पास होती है side slope canal. A side slope canal is that which is aligned at right angles to the contour. तो साइड स्लोप कैनाल जो होती हैं वो याद रखिएगा कंटूर के अलोंग नहीं, कंटूर के 90 डिग्री पर होती हैं। In such canals flow runs parallel to natural drainage. ठीक है, natural drainage. Usually flow in such canal does not intercept the drainage channel, thus avoid the construction of cross drainage work. ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ये आपके पास एक कंटूर है, ये दूसरा कंटूर है, तीसरा। तो क्या होगा, जो नेचुरल ड्रेनेज होती है, जैसे कोई रिवर वगैरह फ्लो करती है, वो भी इसी में चलेगी। इसको हम वैली कर्व भी बोल सकते हो, वैली कर्व। ठीक है, तो हाँ, तो जो नेचुरल ड्रेनेज होगी वो भी आपकी इसी में, जैसे रिवर है वो भी इधर ही फ्लो कर रही है, और जो कैनाल आपने बना दी वो भी क्या कर दिया आपने, रिवर के पैरेलल ही जो है वो आपकी कैनाल भी चल रही है। ठीक है, बहुत सी जगहों पर ऐसा होता है वाटर को डाइवर्ट कर दिया जाता है फ्लड वगैरह को अवॉइड करने के लिए। ठीक है, तो रिवर का काफ़ी पानी, जैसे हरिद्वार पर जाओगे आप तो आप देखेंगे मेन गंगा जी से फिर साइड में क्या कर रखा है उन्होंने, और कैनाल वगैरह निकाल रखी है पानी को डाइवर्ट करने के लिए। तो ये हो गया, और इसके पैरेलल में आपका जो जाएगा वो आपका हो जाएगा साइड स्लोप कैनाल। तो जो कंटूर कैनाल होती है वो कंटूर के अलोंग होती है, और जो साइड स्लोप कैनाल होती है वो कंटूर के परपेंडिकुलर होती है। अब यहाँ पर जो सवाल था वो आपका क्या था, a canal which can irrigate only one side. तो जो ज़्यादा लॉजिकल है वो ये वाला है कि एक साइड में ही ये इरिगेट कर सकती है। उसकी मेन वजह क्या है कि एक साइड में लेवल क्या कर रहा है, ग्राउंड का डिक्रीज कर रहा है, और दूसरी साइड में लेवल क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो इधर पानी जा ही नहीं सकता, पानी केवल इधर आ सकता है। ठीक है, इसमें जो मोस्ट सुइटेबल आंसर है इसका वो है आपका कंटूर कैनाल, वो है आपका कंटूर कैनाल। ठीक है, ठीक है, तो कंटूर कैनाल जो होगा वो कंटूर के अलोंग होगा, ऑलमोस्ट कंटूर के पैरेलल होगा। तो इससे इधर पानी नहीं जा सकता क्योंकि इधर लेवल क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और इधर लेवल डाउन हो रहा है, तो इस साइड में पानी इससे क्या होगा, ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो इधर का एरिया इरिगेट हो जाएगा, इधर का नहीं होगा।
थर्ड पॉइंट जो था इसमें साइड स्लोप कैनाल में क्या होता है कि ये आपके पास हज़ार मीटर की हाइट थी, ये नौ सौ पचास की थी, नौ सौ। तो कोई भी नदी जो फ्लो करती है वो रिज लाइन आपको पता है, इसको वैली कर्व भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, वैली कर्व। तो कोई भी नदी जो होती है वो वैली कर्व को फॉलो करती है, मतलब हाई कंटूर से लो कंटूर की तरफ जाती है। तो कई बार रिवर का वाटर डाइवर्ट करने के लिए उसके साइड में कैनाल बना दी जाती है, उसके साइड में आप कह दो कैनाल बना दी जाती है। तो ये जो कैनाल है वो रिवर के पैरेलल चलती है, ऑलमोस्ट पैरेलल चलती है, ठीक है, ताकि फ्लड वगैरह ना हो, उसके पानी को डाइवर्ट किया जा सके, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइड स्लोप कैनाल बोलते हैं। तो ये क्या है, कंटूर के अलोंग नहीं है, ये कंटूर के परपेंडिकुलर है। हाँ, अब देखो साइड स्लोप जो है वो दोनों साइड में कर सकती है। साइड स्लोप दोनों साइड में कैसे कर सकती है, अगेन कि देखो यहाँ पर ये वाटर जा रहा है। अब ये अलग बात है कि अब जो ये वाली कैनाल, फॉर एग्जांपल अगर मैं बना दूं कैनाल यहाँ पर, ये मैंने साइड में कैनाल बना दी और ये जो है वो मेन रिवर है, ये मान लो क्या है, मेन रिवर। तो यहाँ से पानी क्या जा रहा है, इस एरिया में ऑटोमेटिकली जा रहा है। तो इससे वाटर इधर भी जा सकता है और इससे वाटर आपके पास इधर भी जा सकता है, अपनी साइड में तो जा सकता है और आगे तो ये नेचुरली बढ़ ही रहा है। बट यहाँ पर जो एरिया होगा वो आपका क्या होगा, लिमिटेड एरिया होगा, क्योंकि रिवर और आपके कैनाल के बीच में एरिया क्या है, लिमिटेड है यहाँ पर, क्योंकि ये क्या आ गई, रिवर आ गई, ठीक है, ये क्या आ गई, रिवर आ गई, ठीक है भाई। तो ये तीनों तरह की कैनाल जो है वो आपको बता दी। अब ध्यान रखिएगा, हालांकि इस कैनाल को इरिगेशन पर्पस के लिए यूज़ करना बहुत डिफिकल्ट है। इस वाली कैनाल को, साइड स्लोप वाली कैनाल को इरिगेशन पर्पस के लिए डिफिकल्ट क्यों, क्योंकि यहाँ से पानी, या कहिए पानी यहाँ से जाएगा ना तो इस तरीके से जाएगा, ये तो है ही, यहाँ से पानी जाएगा तो इधर नहीं जाएगा, इधर से पानी आपका बेसिकली इस तरह से ही जाएगा। कैसे जाएगा, इधर, इधर आप पानी भेज भी दोगे ना, देखना ध्यान से, इधर अगर आपने पानी भेज भी दिया तो इसका नेचुरल स्लोप तो क्या है, इधर है ना, तो ये पानी इस तरीके से डाइवर्ट होगा, इस तरीके से डाइवर्ट होगा, ठीक है, मतलब आगे की ओर इधर, क्योंकि नेचुरल स्लोप जो है वो ग्राउंड का क्या है, इधर। तो साइड स्लोप कैनाल का मेन पर्पस इरिगेशन नहीं है देखा जाए तो, क्योंकि आप समझ गए किस वजह से। जबकि वाटर शेड में दोनों साइड में पानी जाएगा, कंटूर में कम से कम एक साइड का तो आपका इरिगेट हो ही जाएगा, एक साइड का इरिगेट तो हो ही जाएगा। इससे दोनों साइड में ही इरिगेट करने में दिक्कत होगी, क्योंकि जो पानी इधर साइड में जाएगा वो जाएगा भी तो सीधे क्या होगा, कैनाल के पैरेलल ही चलने लगेगा, क्योंकि स्लोप जो है वो इस साइड में है।
अगला सवाल, Furrow irrigation is water passing through narrow ditch, water supplied through perforate pipe, water pump from deep well, water separate rotating. Answer क्या देगा? A, water passing through narrow ditch, water passing through narrow ditch, ठीक है। अगला सवाल, a crop that takes more than four months to mature, ठीक है, एक फसल जिसको पकने में चार महीने से ज़्यादा का टाइम लगता है उसे क्या कहते हैं? तो सॉलिड क्रॉप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Solid crop. अगला जो सवाल है वो है ये काम का आपका, मिक्स्ड क्रॉपिंग इज एलिमिनेटेड। बहुत सी जगह पर क्या होती है, मिश्रित खेती होती है, मिक्स्ड क्रॉपिंग होती है, ठीक है, मिक्स्ड क्रॉपिंग होती है। तो मिक्स्ड क्रॉपिंग जनरली कहाँ की जाती है? जहाँ वाटर की प्रॉब्लम होती है कि भाई इसमें पानी नहीं मिल रहा तो दूसरी फसल तो हो जाएगी, ठीक है। तो मिक्स्ड क्रॉपिंग आप कहाँ एलिमिनेट कर सकते हो? जहाँ पर आप इरिगेशन एश्योर कर दो। हमें मालूम है कि भाई पानी हंड्रेड परसेंट जो भी हम फसल लगा रहे हैं उसके हिसाब से हमें पानी मिल जाएगा, तो हमें वहाँ पर मिक्स्ड क्रॉपिंग नहीं करनी पड़ेगी, हम लोग एक पर्टिकुलर टाइप की क्रॉप वहाँ पर कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल, in an orchard of mango trees the most suitable method of irrigation, ठीक है, मोस्ट सुइटेबल मेथड। तो इसमें आपके दोनों आंसर हो सकते हैं, स्प्रिंकलर और फरो तो नहीं होगा। आप यहाँ पर बेसिन फ्लडिंग भी कर सकते हो और ड्रिप इरिगेशन भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, है ना, ड्रिप। बट क्या आंसर देना चाहिए, ए या बी? अब यार ये नहीं पता जो मैंगो ट्री है, मैंगो ट्री का जो ऑर्चर्ड है, ठीक है, उसमें मैंगो ट्री कितने बड़े हैं। अगर वो पेड़ बन गए, बहुत बड़े पेड़ हैं, तो ड्रिप इरिगेशन से उसको पानी मिल पाएगा उतना जितना चाहिए? जितना पानी चाहिए उतना मिल पाएगा? कम मिल पाएगा, क्योंकि इससे धीरे धीरे पानी जाएगा, जबकि वहाँ पानी चाहिए आपको भरकर। तो मेरे ख्याल से मैंगो ट्रीज़ क्योंकि लिखा हुआ है तो जो ज़्यादा बेटर होना चाहिए वो बेसिन फ्लडिंग होना चाहिए, क्योंकि इसकी वाटर रिक्वायरमेंट जो है वो ज़्यादा है। ड्रिप इरिगेशन के थ्रू जो छोटे मोटे पौधे हैं उनकी तो आप जो वाटर डिमांड है वो पूरी कर दोगे, बट मैंगो ट्री के लिए वो वाटर डिमांड शायद पूरी आपके पास नहीं हो पाए।
ठीक है, हाँ, तो इसका आंसर जो होना चाहिए वो बी होना चाहिए, हालाँकि बुक में इसका आंसर ए दे रखा है। बुक में इसका आंसर क्या दे रखा है, ए। हालाँकि नीचे इसमें लिख भी रखा है it is best suited for raw crops and orchard such as tomato, groundnut, citrus, melon etcetera. तो ये सब क्या है, छोटे पौधे हैं, इनकी डिमांड तो आप ड्रिप इरिगेशन से पूरी कर दोगे, बट मैंगो ट्रीज़ की डिमांड ड्रिप इरिगेशन से पूरी नहीं हो पाएगी। तो इसके लिए बेसिन फ्लडिंग जो है वो बढ़िया। और यही हमने बचपन से देखा भी है कि हमने देखा है कि इस तरह से सर्कुलर बेसिन बना दिए जाते हैं और उनको पानी से भर दिया जाता है, भर दिया जाता है। ठीक है, हाँ, तो जो आंसर होना चाहिए वो बी ही होना चाहिए। ठीक है भाई, और देख लेते हैं अगर और क्वेश्चन होगा तो आपका इसका एक ये, और इसका भी आंसर जो है वो गड़बड़ दे रखा है। सन्नी कुमार सोनी कह रहे हैं एक को पैसे का बुक नहीं है। नहीं भैया ऐसी बात नहीं है, बुक बहुत काम की बुक है, ये बहुत काम की बुक है, ऐसा नहीं है। पहली बार बुक छपी है तो कुछ ना कुछ गलतियां तो ज़रूर होंगी, ठीक है। और कम से कम इसी बहाने, इसी बहाने दिमाग तो दौड़ाते हैं ना हम लोग, देखते तो हैं कि हाँ अगर इन्होंने आंसर दिया तो अब <laughs> ठीक है, अब तुम कहोगे सब आंसर इसका भी गलत लग रहा है, ठीक है। अब देखना, for irregular topography the most suitable method of irrigation will be, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर अब देखो wild flooding readily available, sprinkler और ड्रिप दोनों दे रखे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो स्प्रिंकलर ही होगा, हालांकि इन्होंने जो है वो ड्रिप दे रखा है, तो ड्रिप नहीं होगा इसका, ड्रिप नहीं होगा इसका आंसर क्या होगा आपका, स्प्रिंकलर ही होगा। तो ये क्वेश्चन भी इसीलिए उठाया यहाँ पर क्योंकि दोनों दिए हुए हैं, दोनों। अगर यहाँ पर विंड का नाम ले देता, अगर यहाँ पर विंड का नाम ले देता तब आप एक बार को ड्रिप इरिगेशन पे जाते। दूसरी बात फिर ये भी है कि इरेगुलर टोपोग्राफी स्प्रिंकलर ही ठीक है, ठीक है, स्प्रिंकलर इरिगेशन। चलिए अभी फिर आगे अब थ्योरी पढ़ी जाए, आगे थ्योरी की तरफ बढ़ते हैं। तो पहले चैप्टर की थ्योरी बेसिकली क्या होगी आपकी, क्वेश्चंस के थ्रू ही हमने काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो टर्म्स हो गई डिफरेंट टाइप की आपके पास जो इरिगेशन मेथड्स हो गए उनको हमने यहाँ पर सीखा, ठीक है। अब अगले पार्ट में हम लोग क्या देखने वाले हैं कि ग्राउंड में जो वाटर होता है वो किस तरह से अवेलेबल रहता है।
सर स्प्रिंकलर सिस्टम को इंस्टॉल ना कर पाएंगे इरेगुलर सिस्टम में, और ड्रिप को कर लोगे बेटा? पाइप जो है वो ड्रिप इरिगेशन के लिए भी लगाने पड़ते हैं, स्प्रिंकलर के साथ साथ जो आपको जो ड्रिप इरिगेशन है और स्प्रिंकलर दोनों ही प्रेशराइज सिस्टम में आते हैं, तो पाइप सिस्टम और वो सारी चीज़ें तो आपको क्या करनी पड़ेंगी, ड्रिप वाले में भी करनी पड़ेंगी, ठीक है। ऐसा थोड़ा ना कि ड्रिप हवा में अपने आप हो जाएगी, ड्रिप के लिए भी वो सारी मेहनत आपने करनी ही करनी है, ठीक है, इसलिए चलिए। तो नेक्स्ट आपका जो है अब हमें पढ़ना है कि सॉइल से सॉइल मॉइस्चर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि जो सॉइल में मॉइस्चर किस तरह से रहता है और किस तरीके से जो क्रॉप्स हैं वो किस तरीके से वाटर एब्जॉर्ब करती हैं, ठीक है, एब्जॉर्ब करती हैं, ठीक। तो क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल वाटर, तो सबसे पहली बात क्या होती है कि मान लीजिए ये हमारे पास सॉइल है, इसके अंदर हमने क्या कर दिया, जैसे हम लोग सॉइल मैकेनिक्स में दिखाते थे, ये आपके पास सॉलिड हो गए और इसके ऊपर ये क्या हो गया, वाटर हो गया। अब इसमें यहाँ पर इतने वाटर को हमने बोल दिया है ये सरप्लस वाटर है, यहाँ तक क्या है, ये आपके पास अवेलेबल वाटर है, ठीक है, ये आपका बिल्टिंग पॉइंट आ गया और this water is not available. तो बिल्टिंग पॉइंट से नीचे का पानी अवेलेबल नहीं होता और जो ऊपर का सरप्लस वाटर है वो भी अवेलेबल नहीं होता, क्योंकि सरप्लस वाटर क्या हो जाएगा, ग्रेविटी की वजह से तुरंत यहाँ से भाग जाएगा, ठीक है। बिल्टिंग पॉइंट के नीचे बेसिकली वाटर है तो यहाँ तक, वाटर है तो यहाँ तक, लेकिन इतना जो पोर्शन होता है बिल्टिंग पॉइंट से नीचे वाला जो मॉइस्चर कंटेंट होता है उसको मिट्टी की जो पौधों की जड़ें हैं वो खींच नहीं पाती, कैपिलरी एक्शन जो है वो उतना लग नहीं पाता, ठीक है। तो जो अवेलेबल वाटर होता है वो हमारे पास थोड़ा सा क्या होता है, कम होता है, ठीक। तो जो सरप्लस वाटर में क्या है, इसको आप लोग ग्रेविटेशन <coughs> सॉरी, तो देखिएगा ध्यान से, तो ग्रेविटेशनल वाटर क्या होगा, not held by soil and drains out freely. ये पानी क्या होगा, मिट्टी जो होती है इस पानी को होल्ड करके नहीं रख पाती, ये फ्लो कर जाएगा, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल वाटर इसको बोलेंगे। फिर इसके बाद में आता है आपका कैपिलरी वाटर। कैपिलरी वाटर क्या होता है, held in the soil by surface tension, और क्या ये कैपिलरी एक्शन की वजह से इतना पानी मिट्टी के अंदर क्या हो जाता है, रुक जाता है। It is also designated as available water. हालांकि अवेलेबल वाटर में से एक थोड़ा सा मॉइस्चर आपका ऐसा है जो एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाएगा, जो एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया पीडब्ल्यूडी परमानेंट बिल्टिंग पॉइंट कि अगर इससे नीचे मॉइस्चर कंटेंट पहुंच गया सॉइल के अंदर तो पौधे क्या हो जाएंगे, मुरझा जाएंगे, मुरझा जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इस पूरे को हम लोग फील्ड कैपेसिटी भी बोलते हैं, कई बार क्या बोलते हैं इसका, फील्ड कैपेसिटी भी बोलते हैं। तो फील्ड कैपेसिटी में से बिल्टिंग पॉइंट आप माइनस कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, अवेलेबल वाटर मिल जाएगा, अवेलेबल। लाइव वीडियो में भी टू टाइम्स स्पीड है, कहाँ टू टाइम्स यार, आज तो मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आज तो मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ। क्लास के पहले हालांकि मैंने बताया नहीं आप लोगों को कि बहुत ख़तरनाक वाला हेडेक था, अभी हालांकि ठीक है। तो चलो खैर बढ़ते हैं आगे। तो ठीक है भैया, तो ये जो कैपिलरी वाटर है या ठीक है, तो फील्ड कैपेसिटी आप बोल सकते हैं। तो फील्ड कैपेसिटी में से बिल्टिंग पॉइंट माइनस कर दोगे तो आपको अवेलेबल वाटर मिल जाएगा। अभी हम लोग आगे देखेंगे। एक होता है हाइग्रोस्कोपिक वाटर। हाइग्रोस्कोपिक वाटर क्या होता है कि जो ड्राई सॉइल होती है वो एटमॉस्फेयर में से जितने मॉइस्चर जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेगी, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइग्रोस्कोपिक वाटर बोलते हैं, ठीक है। तो it is absorb by the particles of dry soil from the atmosphere and is held as a very thin film on the surface of the soil particle due to adhesion. It is not available for plant use, क्योंकि यहाँ पर केमिकल बॉन्ड्स होते हैं, केमिकल बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे कुछ टर्म्स होते हैं, इनको और समझ लेते हैं। जैसे इसमें एक है soil moisture tension. Soil moisture tension क्या होता है, तो tenacity with which water is retained in the soil measured as force per unit area, मतलब एक काइंड का प्रेशर ही है, generally expressed in atmosphere, generally expressed in atmosphere. Soil moisture stress जो होती है, होती है soil moisture tension plus osmotic pressure. Osmotic pressure क्या होता था याद है आप लोगों को, भूल गए। ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर में क्या होता था कि जैसे हमारे पास क्या है, एक ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होती है एस पी एम, अर्धपारगम्य झिल्ली, और इस अर्धपारगम्य झिल्ली में एक साइड में क्या होता है हमारा, होता है प्योर वाटर, ये क्या होता था, प्योर वाटर, और दूसरी साइड में क्या होता था, सॉल्टी वाटर होता था, दूसरा क्या होता था, सॉल्ट वाटर। तो इसमें क्या है, सॉल्ट घुले हुए हैं। तो पानी किधर से किधर जाएगा, पानी किधर से किधर जाएगा, पानी का मूवमेंट किधर से किधर होगा, हाँ जी, वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होगा, From lower solute concentration to higher solute concentration. गलत जवाब, गलत जवाब। ये डेफिनेशन ही गलत दे रखी है एक्चुअली बुक में, इसलिए बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। High concentration to low concentration, लेकिन हाई कॉन्सेंट्रेशन किसका? पानी का, ठीक है। तो बेसिकली हाँ, इधर से इधर वाटर जाएगा, इधर से इधर, ठीक है। तो ये आपका ऑस्मोटिक होता है। फॉर एग्जांपल सोचो, जब हम लोग अचार, जब हमारे घर में आम का अचार पड़ता है, तो अचार जब पड़ता है तो हम लोग क्या करते हैं, आम को जब काटते हैं तो उसको नमक लगाकर क्यों रखा जाता है? सोचो, नमक लगाकर क्यों रखा जाता है? ये जो high concentration to low concentration होता है वो पानी से सॉल्ट की तरफ होता है। तो सॉल्यूट तो उल्टा बोल दिया ना, सॉल्यूट, सॉल्यूट का हाई कॉन्सेंट्रेशन इधर है, सॉल्यूट का हाई कॉन्सेंट्रेशन इधर है, लो कॉन्सेंट्रेशन इधर है, तो फिर, फिर पानी हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन इधर जाना चाहिए ना। मैं दोबारा पढ़ता हूँ आपने क्या लिखा है, from lower solute concentration to higher solute concentration. अच्छा ठीक बोला, ठीक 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 ठीक, गुड, सही बोला, मैंने गलत समझ लिया। हाँ, इधर लोअर सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन है, इधर हाई सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन है, तो लो सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन से हाई, बिल्कुल सही है, ठीक है, मैंने गलत पढ़ा, ठीक है, हाँ मैंने गलत पढ़ा, ठीक। तो एक्चुअली बुक में लिखा होता है हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन, तो वो वाटर के रेफरेंस, सॉल्वेंट के रेफरेंस में होता है, ठीक है। तो देखो हाँ, तो जब अचार पड़ता है घर में तो आम को काट कर नमक में रखा जाता है, क्यों? क्योंकि नमक में क्या हो गया कि बाहर सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और वो जो आम है जिसे आपने काटा है उसके अंदर सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, कम, तो वहाँ से वाटर क्या होगा, बाहर खींचाएगा। और हम क्या चाहते हैं कि इसमें से मॉइस्चर जो है वो निकल जाए, ताकि उस मॉइस्चर, क्योंकि जो मॉइस्चर रह जाता है उसी की वजह से ये क्या होता है, ख़राब होता है, उसकी वजह से क्या होता है, ख़राब होता है। हाँ नहीं, मुझे पूरा ध्यान था कि कल की याद दिलाई जाएगी, ठीक है, हाँ। और इसके उल्टा क्या होता है, इसके उल्टा जैसे होता है कि हम, ठीक है, खैर मैं तो अपना एग्जांपल दूँगा, तो जैसा छत पर जैसे गमले वगैरह में कोई पौधा, जो फूल वगैरह कोई है अच्छा, तो उसको तोड़कर हम लोग क्या कर देते हैं, पानी में रख देते हैं, या कोई हमें बुके वगैरह देता है तो हम लोग उसे क्या कर देते हैं, पानी से भरे बीकर में रख देते हैं, तो वो क्या रहता है, मुरझाता नहीं है। तो उसमें क्या हो रहा है कि जो बीकर है उसमें प्योर वाटर है, और तो यहाँ से क्या होगा, वो पौधा उसको पानी को खींच लेगा।
ठीक है, चलिए तो ऑस्मोटिक समझ गए। तो ये जो प्रोसेस होता है वो ऑस्मोसिस होता है। इसको रोकने के लिए जो प्रेशर लगाया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस प्रेशर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस प्रेशर बोलते हैं। तो सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस जो होती है वो सॉइल मॉइस्चर टेंशन प्लस साथ में क्या कर देते हैं, उसमें ऑस्मोटिक प्रेशर, इसको दोनों को ऐड कर देते हैं, ऐड करते हैं, ठीक है। Now the osmotic pressure of the soil solution must be maintained as low as possible by controlled leaching, ठीक है। नाउ अब देखिए <clears throat> ये आपके पास सैचुरेशन कैपेसिटी होगी और ये यहाँ तक क्या है, फील्ड कैपेसिटी। ये आपके पास परमानेंट विल्टिंग पॉइंट हो गया और ये आपके पास क्या हो गया, optimum moisture content. Optimum moisture content क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है आप पौधों को ज़्यादा पानी दोगे तो पौधे अच्छे होंगे, ज़्यादा पानी देने से पौधे गल भी जाते हैं। इसी वजह से जो हम लोग गमले वगैरह लेके जाते हैं तो तुमने देखोगा इनमें नीचे क्या होता है, एक होल क्या रहता है, ताकि इसके अंदर जो भी मिट्टी है, अब अगर इसमें आप पानी भरेंगे भी तो एक्स्ट्रा वाटर क्या होता है यहाँ से निकल जाए, केवल सफिशिएंट वाटर ही क्या हो यहाँ पर सॉइल में एब्जॉर्ब्ड रहे। तो what is saturation capacity, maximum water holding, holding capacity of the soil. एक सेकेंड वेट कर लेते हैं, ट्रेन की वॉल्यूम कुछ ज़्यादा ही आ रही है। तो इसमें भी हम यही करेंगे, जल्दी जल्दी पहले डेफिनेशन पढ़ लेंगे, बाकी इस पर ढेर सारे क्वेश्चन करेंगे, ढेर सारे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। चलो नाउ सैचुरेशन कैपेसिटी, तो maximum water holding capacity of the soil, ये आपकी सैचुरेशन कैपेसिटी रहेगी। What is field capacity, maximum amount of moisture which can be held against gravity, against gravity, ठीक है। तो हो सकता है कि सॉइल जितना टोटल वाटर उसने एब्जॉर्ब तो कर लिया, लेकिन उसमें से कुछ वाटर जो है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट फ्लो कर सकता है, ठीक है। ग्रेविटी के अगेंस्ट जितना वाटर ये एब्जॉर्ब करके रखेगी सॉइल, उसी को क्या बोलेंगे, फील्ड कैपेसिटी बोलेंगे, ठीक है। Now soil moisture tension at permanent wilting point ranges from 7 to 32 atmosphere, ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो soil moisture tension at permanent wilting point मतलब यहाँ पर 7 टू 32 एटमॉस्फेयर प्रेशर आपको लगाना पड़ेगा, मतलब आपको मतलब पौधे को लगाना पड़ेगा पानी मिट्टी में से खींचने के लिए, मिट्टी में से खींचने के लिए, ठीक है। चलिए, तो परमानेंट विल्टिंग पॉइंट क्या होता है कि इसके नीचे अगर वाटर कंटेंट चला गया, इसके नीचे अगर वाटर कंटेंट चला गया तो वहाँ से फिर वाटर नहीं खींच पाएगा, ठीक है। और इस बार एसएससी जेई में भी इस पर क्वेश्चन था, एसएससी जेई में भी इस बार इस पर क्वेश्चन था।
ठीक है, अब देखते हैं आगे। Now depth of water stored in the root zone D W, ये क्या होता है? तो पहले फील्ड कैपेसिटी समझते हैं। What is field capacity? It is weight of water retained in certain volume of soil upon weight of same volume of dry soil, same volume of dry soil. ठीक है, तो फॉर्मूला यहाँ से डेप्थ ऑफ वाटर का हमारे पास ये आ जाता है। तो हम लोग पहले फील्ड कैपेसिटी का फॉर्मूला बनाते हैं। तो फील्ड कैपेसिटी को हम लोग एफ से भी लिखते हैं और एफ सी से भी लिखते हैं। तो weight of, uh, weight of water retain in certain volume of soil upon weight of same volume of dry soil, ये आपके पास हो जाएगा। एक सेकेंड वेट कीजिएगा, इसमें कुछ गड़बड़ सी कैसे लग रही है। तो मान लेते हैं हम लोगों ने जो एरिया ले लिया वो सॉइल का ए ले लिया, ठीक है, ए, और हमने यहाँ पर जो वाटर है डेप्थ ऑफ वाटर वो हमने ले ली ए डब्ल्यू, ठीक है। तो ये क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया, और गामा डब्ल्यू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये क्या आ गया, वेट आ गया। Now weight of same volume of dry soil, ये फॉर्मूला जो है इसमें गलत लिखा हुआ है, इस बुक में फॉर्मूला जो है वो गलत लिखा हुआ है, फील्ड कैपेसिटी का, फील्ड कैपेसिटी का फॉर्मूला गलत लिखा हुआ है। एक सेकेंड वेट कीजिएगा आप लोग, जो एग्जैक्ट फॉर्मूला होता है वो है वेट ऑफ वाटर, हाँ weight of water retained in certain volume, ठीक है, weight of water retained in certain volume of soil upon weight of same volume of dry soil. तो हमने क्या कर लिया, मान लो हमने क्या कर लिया, मान लो जो सॉइल ले ली वो डी डेप्थ ले ली, सॉइल की डेप्थ हमने कितनी ले ली, डी। तो अगर, और ये कितना ले लो, जितना रूट जोन डेप्थ है उतना ले लो, ठीक है, रूट जोन जहाँ तक है, जहाँ तक पौधे की जड़ें पहुँची हुई हैं उतनी डेप्थ हमने ले ली। तो अगर एरिया ए ले लेंगे तो ये वॉल्यूम कितना हो जाएगा, ए इंटू डी हो जाएगा, और ड्राई डेंसिटी अगर गामा डी है तो इतने वॉल्यूम का जो वेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, A into D into gamma D हो जाएगा। अब कह रहा है weight of water retained in same volume of soil, तो इसमें पानी कहाँ तक हो सकता है, तो मान ले रहे हैं कि इसमें जो पानी है वो डी डेप्थ तक है, यहाँ तक मान लीजिए इसमें जो है वो यहाँ तक वाटर है, तो वाटर की डेप्थ कितनी होगी, डी डब्ल्यू, बट एरिया तो वही है, तो ए इंटू डी डब्ल्यू और डेंसिटी गामा डब्ल्यू। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास जो एरिया से एरिया है वो कैंसिल आउट हो जाएगा।
तो ये आपके पास फील्ड कैपेसिटी का फॉर्मूला बन गया। ये आपके पास क्या आ गया, फील्ड कैपेसिटी का फॉर्मूला आ गया, D W gamma W upon D gamma D, ठीक है। तो यहाँ से आप डेप्थ ऑफ वाटर निकाल डालोगे, तो जो डेप्थ ऑफ वाटर हो जाएगी वो बराबर क्या हो जाएगी आपके पास, field capacity into D into gamma D और अपॉन गामा गामा डब्ल्यू, ठीक है। तो यहाँ से ये फॉर्मूला आपके पास बनता है इस बेसिक डेफिनेशन से, इस बेसिक। क्या वॉइस प्रॉब्लम हो गई क्या? अब आ रही है? अब तो आ रही है आवाज़? अभी ठीक है? अभी ठीक है? जल्दी बताइए भैया, अब सही है ना? ठीक है, ठीक है, ठीक है, बढ़िया। चलो अब मेरे ख्याल से अब हमने बीच में एक बार बंद करके स्टार्ट कर दिया तो शायद अब अब नहीं जाएगी आवाज़ बाद में, मतलब जो दिक्कत साढ़े नौ बजे होती थी वो अब नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो डेढ़ घंटे का हमने ब्रेक बीच में ही कर दिया उसको ना, तो डेढ़ नहीं शायद ढाई घंटे का, हाँ ढाई घंटे में वॉइस की प्रॉब्लम आती थी ना, पहले भी आ रही थी, कोई बात नहीं।
अरे तुम लोगों ने कहा उसमें, मैंने कहा कि कल की तरह हो जाएगा, तुम लोग चिल्लाते रह जाओगे, क्योंकि उधर से आपका जो कमेंट आने में तीस सेकंड का टाइम लगता है ना, तो मुझे लगा कल कितना बोलोगे कि सर अपने अपने में पढ़ाए जा रहे हैं, कमेंट देख ही नहीं रहे। तो मैंने जैसे ही कमेंट देखा वो कमेंट, और मैंने वैसे ही उसको ऑफ कर दिया जल्दी जल्दी में। नहीं आएगी अब, नहीं आएगी अब, क्योंकि ऑफ करके स्टार्ट कर दिया ना बीच में, तो मुझे नहीं लगता कि शायद अब आएगी वो दिक्कत। चलो खैर, तो बेटा ये वाला फॉर्मूला अगर आप भूल भी जाओ तो एग्जाम में बना सकते हो। कैसे बना सकते हो इस फॉर्मूले को एग्जाम में, कि आप क्या कर लेना, सर्टेन डेप्थ ले लेना सॉइल की, और कितनी डेप्थ लें तो बेटर है कि जितने एरिया में क्या है पौधों की जड़ें हैं उतने ही डेप्थ लें आप, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, रूट जोन डेप्थ, ये आपने डी मान ली, तो इतनी सॉइल का वेट क्या हो जाएगा, तो मान लो इसका जो एरिया हम लोगों ने ले लिया वो ए ले लिया, तो ए इंटू डी वॉल्यूम दे देगा, इसको गामा डी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ड्राई सॉइल का वेट हो गया। अब ये कह रहा है इस मिट्टी में जितना पानी है, इस मिट्टी के अंदर जितना पानी है वो, तो मान लो ये जो है वो डी डब्ल्यू है, डेप्थ ऑफ वाटर है इतनी के अंदर, तो एरिया तो कांस्टेंट है, तो ए डी डब्ल्यू ये पानी का वॉल्यूम और इंटू गामा डब्ल्यू, और यही क्या है फील्ड कैपेसिटी की वैल्यू है, यही फील्ड कैपेसिटी है। तो यहाँ से अगर हम डेप्थ ऑफ वाटर निकालना चाहें तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा D gamma D upon gamma W और इंटू क्या फील्ड कैपेसिटी, फील्ड कैपेसिटी। अगर इसी को हम लोग अवेलेबल वाटर की टर्म में करना चाहें, इसी को क्या करना चाहें, अगर हम अवेलेबल वाटर की टर्म में करना चाहें तो आप यहीं पर कर दीजिएगा फील्ड कैपेसिटी माइनस फाइव, और फाइव क्या हो जाएगा आपके पास परमानेंट बिल्टिंग पॉइंट, फाइव क्या हो जाएगा परमानेंट बिल्टिंग पॉइंट। ठीक है भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत? ये फॉर्मूला याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर एग्जाम में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में मिल सकता है। ठीक है, तो ये फॉर्मूला आप याद रहे तो ठीक, नहीं तो ऐसे बना लीजिएगा। डेप्थ ऑफ वाटर का फॉर्मूला हो गया, F field capacity, D depth of root zone, gamma D dry unit weight of soil. याद रखिएगा यूनिट वेट ऑफ सॉइल है ना कि सॉलिड। अगर ये सॉलिड का वेट हो जाता ना पता है, तो फिर, फिर आपके पास field capacity basically water content ही हो जाता। Field capacity is nothing but water content with respect to soil, ना कि सॉइल सॉलिड।
चलिए now available moisture depth of plant, तो डी डब्ल्यू डैश के लिए हम लोग क्या कर देंगे, उसी फॉर्मूले में फील्ड कैपेसिटी में से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट क्या कर दीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा अवेलेबल। फिर उसी में से क्या हो जाएगा आपके पास, readily available moisture depth of plant D double dash बराबर है gamma D upon gamma W into D F C minus readily available moisture. गड़बड़ है, ठीक है, चलो इतना ही काफ़ी है, इसी के बेसिस पर हम लोग सवाल कर देंगे, ठीक है, उसी के बेसिस पर हम लोग क्या कर लेंगे, सवाल बना डालेंगे। चलो बाकी के सवाल करने के लिए हम लोग थोड़ा सा फटाफट ये दो चार पॉइंट और हैं इसको और पढ़ लेते हैं। इरिगेशन वाटर क्वालिटी, या एक मिनट, इरिगेशन वाटर क्वालिटी पे जाने से पहले ड्यूटी डेल्टा निपटाते हैं, ठीक है, पहले एक ही तरीके के हम लोग सवाल कर लेते हैं। चलिए नाउ टाइप ऑफ क्रॉप देख लो। तो पहले बात तो रबी और खरीफ, तो रा से रस, गन्ने का रस, तो रबी की जो फसल होगी, रबी की जो फसल होगी वो कौन सी होती है, सर्दियों वाली। रा से रबी, सा से सर्दी, ठीक है। तो ठंड में जो फसलें मतलब अक्टूबर में बुआई होती है, मार्च में कटाई होती है, ठीक है, तो सोइंग एंड हार्वेस्टिंग। तो रबी विंटर क्रॉप होती है, का खा गा, का खा और गा, तो का खा गा याद कर लेना भैया, खा से खरीफ, गा से गर्मी। तो खरीफ की फसल गर्मी बेसिकली मानसून सेशन में होती है, अप्रैल में लगाओगे, सितंबर में काटोगे। जैसे ज्वार, सोयाबीन, राइस, बाजरा, कॉटन, मेज एक्सेट्रा खरीफ की फसलें हो गई। रबी की फसलें पोटैटो, वीट, ठीक है, तो आलू, गेहूँ, दालें, चना, मस्टर्ड, बार्ले एक्सेट्रा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा एक ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट होता है। तो शुरू में क्या होता है, देखिए एक मिनिमम वाटर कंटेंट, ये आपके पास क्या रहेगा, विल्टिंग पॉइंट। अगर इससे कम पानी रह गया तो फिर तो फसल वैसे ही ख़त्म है। तो जैसे जैसे वाटर कंटेंट बढ़ेगा ग्रोथ जो है वो बढ़ेगी। तो एक सर्टेन मॉइस्चर कंटेंट पर आपको मैक्सिमम ग्रोथ मिलेगी, ठीक है, तो उसको हम बोल देंगे ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट। ये तो आपका फिर वही हो गया, कौन सा ग्राफ था वो, standard Proctor test, standard Proctor test. <laughs> Ankit Gautam कह रहा है मेरा एक दोस्त था रवि, उसको हमेशा जुकाम रहता था, उसी से मुझे याद है कि रवि मतलब सर्दी। वाह वाह वाह, तुम्हारा दोस्त ही तुम्हारा कमेंट पढ़ेगा तो क्या कहेगा।
ठीक है मयंक भैया, इतनी बात लिखनी है, एक ही कमेंट में लिख दो, एक, एक बात तो कहने में पचास कमेंट क्यों कर रहे हो तोड़ तोड़ के। चलो खैर, और इसके आगे अगर पानी बढ़ा तो अगेन क्या हो जाएगा, फिर से आपकी जो ग्रोथ है, आपकी मतलब पौधों की जो ग्रोथ है वो कम होने लगेगी। ठीक, चलिए नेक्स्ट, ये कुछ छोटी छोटी डेफिनेशन है जिन पर अभी हम लोग क्वेश्चंस पढ़ेंगे। Crop period, time between sowing of crop and its harvesting, बो, बोने से लेकर काटने तक का जो टाइम होता है वो क्रॉप पीरियड होता है। Base period, time between first watering and last watering. तो क्रॉप पीरियड और बेस पीरियड को जनरली सेम मान लिया जाता है, लेकिन दोनों का सेंस अलग है। ठीक है, तो पहली बार पानी देने से और आखिरी बार पानी देने के बीच का जो टाइम होता है उसको बेस पीरियड बोलते हैं। क्रॉप पीरियड याद रखिएगा, बेस पीरियड से क्या होगा, ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, duty, what is duty? Duty क्या है भैया? तो वैसे तो पता है सबको ड्यूटी क्या है। तो क्या कहा जाता है कि अगर क्यू डिस्चार्ज से आप ए एरिया इरिगेट कर देते हो, क्यू डिस्चार्ज से अगर आप ए एरिया इरिगेट करते हो कि ये कोई कैनाल है और इस कैनाल से क्या हो रहा है, क्यू डिस्चार्ज हमें मिल रहा है, और इस क्यू डिस्चार्ज से आपने ये क्या कर दिया, ए एरिया इरिगेट कर दिया, तो वन मीटर क्यूब पर सेकेंड से कितना करोगे, ए अपॉन क्यू करोगे। इसी को बोला जाता है ड्यूटी, इसी को बोला जाता है ड्यूटी। ठीक है, तो ड्यूटी क्या है, area of land in hectares, याद रखिएगा in hectares that can be irrigated when one cubic of water is supplied throughout entire base period. लेकिन ये किसी कंप्लीट बेस पीरियड में ये पानी जो है वो कॉन्टिन्यूसली हमें यहाँ से मिलते रहना चाहिए। एक्स यूनिट क्या रहेगी, हेक्टेयर पर क्यूबिक मीटर। ठीक है, सेकंड नेक्स्ट है डेल्टा। What is delta? तो delta is total depth of water applied over an irrigated land at different watering throughout entire base period. तो जैसे भी बताया था कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, पलेवा सिंचाई करेंगे, पलेव करेंगे। तो उसमें मान लो आपने दो सेंटीमीटर डेप्थ तक पानी भरा, फिर कोर वाटरिंग की, कोर वाटरिंग में मान लो आपने टेन सेंटीमीटर तक पानी भरा, उसके बाद आपने मान लो पाँच पाँच सेंटीमीटर करके दो चार बार पानी उसमें भरा। तो ये टोटल डेप्थ सबको जब आप ऐड कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, डेल्टा मिल जाएगा। तो जितनी बार भी वाटरिंग की गई है खेतों की, वो सारे पानी को जब हम लोग ऐड कर देंगे, जब हम लोग ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, डेल्टा मिल जाएगा। ठीक, एक सेकेंड वेट कर, आज पानी नहीं पिया बिल्कुल भी, पानी पी लें थोड़ा सा।
देखिए डेल्टा जो है वो आपका किसमें रखा जाता है, मीटर्स में। तो ड्यू टू डेल्टा और बेस पीरियड इन तीनों में रिलेशन होता है। रिलेशन बहुत ईजिली आप इसको डेराइव कर सकते हो। टोटल वॉल्यूम को आपने क्या करना है, कंजर्व कर देना है कि A into delta, A into delta क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा, और उधर हो जाएगा Q into time, Q into time. अब यहाँ पर ए आपका क्या है, हेक्टेयर में, तो उसको आपने क्या करना पड़ेगा, मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो A into ten is to power four, और डेल्टा आपका मीटर में ही लेंगे ना, सेंटीमीटर में तो नहीं लेंगे, ठीक है। तो डेल्टा आपके पास हो जाएगा, क्यू जो है आपके पास मीटर क्यूब पर सेकंड में है, क्यू जो है ये आपके पास किसमें था, हेक्टेयर में था, इसने उसको मीटर में कन्वर्ट किया। क्यू आपके पास मीटर क्यूब पर सेकंड में है, तो यहाँ जो टाइम है, जो बी है वो डेज में, बी क्या है, डेज में है, तो डेज को अगर मैं सेकंड में कन्वर्ट करूँगा तो इसको क्या करना पड़ेगा, 24 इंटू सिक्सटी इंटू सिक्सटी से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिक इक्वेशन ये बनेगी, एरिया हेक्टेयर में था तो अपनी तरफ से ten is to power four से ten is to power four से मल्टीप्लाई किया तो मीटर स्क्वायर में आ गया। डेल्टा से मल्टीप्लाई किया, ऑलरेडी मीटर में था, ये मीटर क्यूब बन गया। क्यूब मीटर क्यूब पर सेकंड था तो इसको भी हमें सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो डेज को 24 से मल्टीप्लाई किया, आवर्स मिनट सेकंड। इसको आप इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर लीजिएगा तो आपको ये रिलेशन मिलेगा, ये रिलेशन मिलेगा। आप इसको इस फॉर्म में भी कर सकते हैं, नहीं तो जनरली इस फॉर्म में लिखा जाता है duty is equals to 8.64 B upon delta, इस फॉर्म में लिखा जाता है, जैसे मर्जी वैसे कर लो। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो ड्यूटी आएगी वो आपके पास हेक्टेयर डी जो आएगा वो आपने हेक्टेयर पर क्यूमेक लेना है, पर cubic metre, cubic metre per second में लेना है। क्यों? क्योंकि ये हम लोग यहाँ पर ऑलरेडी एडजस्ट इसको कर चुके हैं, इसको हम लोग एडजस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं।
क्या क्या लिख रहे हो तुम लोग? चलो चलो फालतू में फालतू की बातें मत करो, यहाँ पर पढ़ाई पर ध्यान दो, ठीक है। तो ये रिलेशन आप लोग याद रखिएगा, बस यहाँ पर ध्यान के रखना। <laughs> एक टाइम होता था कहते थे इरिगेशन में कुछ आए ना आए, ये फॉर्मूला जरूर याद करके चले जाना, ठीक है। मैक्सिमम एग्जाम में इसी पर क्वेश्चन जो है वो आ जाता था। मतलब आप देखो, आप लोग कमेंट सेक्शन में उस लिमिट तक मत जाओ जहाँ मुझे टोकना पड़े, ठीक है, जहाँ मुझे टोकना पड़े उस लिमिट तक मत जाइए, ठीक है। तो थोड़ा सा ज़रा कमेंट सेक्शन का ध्यान रखिए, ठीक है। तो यहाँ पर बस यही रखना है कि इसको कौन, बी को आपने दिन में रखना है, डेल्टा को मीटर में रखना है, ड्यूटी को हेक्टेयर पर मीटर क्यूब पर क्यूबिक पर रखना है, ठीक है। बस बाकी सब ये फॉर्मूला ईजी है, इसको आप लोग यूज़ कर ही लेंगे। अब याद रखिएगा कि मान लीजिए ये कोई रिवर है, ये कोई रिवर है, इस रिवर से मेन कैनाल आई, मेन कैनाल से ये ब्रांच कैनाल आ गई, यहाँ से फिर आपकी मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी आ गई, फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी, फिर आपका वाटर कोर्स और फाइनली फील्ड। अब कितनी भी जगह बना दो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो याद रखिएगा जो ड्यूटी होता है वो फील्ड के आउटलेट पर सबसे ज़्यादा होता है, फील्ड आउटलेट पर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सारा का सारा पानी क्या होगा, फील्ड में आएगा। सिंपल सा समझ लो कि जितने लॉसेस कम होंगे, लॉस जितना कम होगा ड्यूटी उतनी ज़्यादा होगी, लॉस जितना कम होगा ड्यूटी उतनी ज़्यादा होगी। जब हम लोग रिवर से पानी को कैनाल में भेजते हैं तो यहाँ से फील्ड तक आते आते बहुत सारे लॉसेस हो जाते हैं, जिस वजह से ड्यूटी क्या हो जाती है, डिक्रीज़ कर जाती है। ड्यूटी क्या कर जाती है, डिक्रीज़। तो और अगर वही पानी हम लोग, वही ड्यूटी अगर हम लोग केवल कहाँ करें, फील्ड पर कैलकुलेट करें, यानी कि एक मीटर क्यूब पर सेकेंड अगर हम लोग यहाँ पर, ठीक है, तो ड्यूटी है क्या बेसिकली, ड्यूटी है <clears throat> कि एक मीटर क्यूब पर सेकेंड पानी से आप कितना खेत इरिगेट कर सकते हो। तो अगर पानी मान लो यहीं पर हम लोग ट्यूबवेल से निकाल लें, मान लो पानी हमें यहीं पर ट्यूबवेल से मिल रहा है खेत पर ही, और उसको हम लोग सीधे खेत में उस पानी को भेज रहे हैं, कितने से, एक मीटर क्यूब पर सेकेंड के डिस्चार्ज से, तो इरिगेशन ज़्यादा अच्छा होगा, एफिशिएंसी ज़्यादा मिलेगी, ड्यूटी ज़्यादा होगी। लेकिन अगर एक मीटर क्यूब पर सेकेंड पानी हम लोग रिवर से भेज रहे हैं तो यहाँ से एक मीटर क्यूब पर सेकेंड पानी जाते जाते यहाँ पर कितना, point one metre cube per second रह जाएगा। तो ठीक है, बहुत ज़्यादा लॉसेस हो जाएंगे, तो ड्यूटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। हाँ, तो duty is minimum at source and maximum at field, maximum at field.
क्लियर हो गया? ठीक है, तो इसको आपने ध्यान रखना है। तो बस ये सिंपल सा पॉइंट है, अगर आपको याद रहेगा तो हो जाएगा। नेक्स्ट है commanded area. What is commanded area? Area to be irrigated by canal system. तो किसी कैनाल सिस्टम के रीच में जितना भी एरिया होता है वो सारा का सारा क्या होता है, कमांडेड एरिया होता है, ठीक है। Now gross commanded area, total area that can be irrigated if unlimited supply of water is available. जो भी टोटल एरिया है उसमें से कितना एरिया हम इरिगेट कर सकते हैं अगर हमारे पास क्या है, वाटर अवेलेबल हो, जितना मर्जी उतना, उसको बोलते हैं हम लोग ग्रॉस कमांडेड एरिया। अब जितना एरिया इरिगेट कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि उस सारे पर खेती हो ही रही हो। तो culturable commanded area CCA, that part of gross commanded area which is fit for cultivation, जिसमें खेती की जा सकती है, केवल उतने एरिया की बात होगी, तो दैट इज सीसीए। नेक्स्ट होता है इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन। अब जितने में खेती की जा सकती है और कितने में खेती हो रही है, दोनों डिफरेंट पार्ट है। हो सकता है कि खेती करने लायक ज़मीन ज़्यादा हो बट सारी खेती पर, सारी ज़मीन पर खेती हो ना रही हो। सो इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन, तो इंटेंसिटी वर्ड यहाँ पर पता नहीं क्यों रखा गया, सीधे सीधे परसेंटेज है। किसका परसेंटेज है? कल्चरेबल कमांड एरिया का। तो सीसीए का वो परसेंटेज जिस पर खेती हो रही है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन बोलेंगे। क्या क्लियर करें, डेल्टा बराबर टू बी अपॉन डी, ये क्या है, जो फॉर्मूला बताया उसी को करो क्या, ठीक है। चलिए, तो इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन समझ में आ गया। तो percentage of CCA that is propose to be cultivated annually. Now intensity can be even greater than hundred percent, ये भी याद रखिएगा, इंटेंसिटी हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो सकती है। कैसे हो सकती है हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा? क्योंकि एक ही ज़मीन में <clears throat> एक ही ज़मीन में साल में दो या तीन बार भी फसलें होती हैं, तो वो एरिया भले से लिमिटेड है, यहाँ पर खेती से मतलब है। तो एक बार मान लीजिए आपके पास हंड्रेड हेक्टेयर का एक फॉर्म था, कितने का था, हंड्रेड हेक्टेयर का एक फॉर्म था, इसमें से आपने सर्दियों में अस्सी हेक्टेयर पे खेती की और गर्मियों में फिर दोबारा से मान लीजिए फिर दोबारा से अस्सी हेक्टेयर पे खेती की, तो टोटल खेती कितनी हो गई, वन एट, वन सिक्सटी, ठीक है। तो जमीन है सौ हेक्टेयर, लेकिन खेती आपने कितने पे कर ली, एक सौ साठ हेक्टेयर पर, अस्सी हेक्टेयर पर सर्दी में और अस्सी हेक्टेयर पर गर्मी में। तो ये क्या हो गया, ये तो परसेंटेज ज़्यादा हो गया। तो ये सौ परसेंट से ज़्यादा इसी वजह से हो जाता है क्योंकि आपने उस लैंड को, उस ज़मीन को मल्टीपल टाइम्स यूज़ किया, मल्टीपल टाइम यूज़ किया। क्लास दस बजे तक ही होगी, बताया तो था आपको, आज क्लास के स्टार्टिंग में ही अनाउंस कर दिया था कि क्लास केवल अब दस बजे तक होगी, ठीक है।
और कल से अब टाइम यही रहेगा, शाम की क्लास जो होगी सात से दस वाली वो तीन घंटे ही हुआ करेगी, ठीक है। केवल सेवन टू टेन आपकी क्लास होगी और अब जो टाइम मिलेगा वो आपको दिन में मिलेगा। और मैं आप सबसे भी कह रहा हूँ अब अपना शेड्यूल बना लीजिए आप लोग भी, आज से रात में जल्दी सोइए, रात में जल्दी सोइए, रात में पढ़ने के लालच में मत रहिए, आराम से दस ग्यारह, अभी धीरे धीरे टाइम कम कीजिए, ग्यारह बजे सोने की हैबिट डालिए, जल्दी सोइए, सुबह को जल्दी उठ के पढ़िए। आप लोग बिलीव मी, ये बहुत, ये चीज़ें बहुत वर्क करती हैं, बहुत अफेक्ट करती हैं एग्ज़ाम में, ठीक है, बहुत फ़र्क करते हैं एग्ज़ाम में। आप में से किसी ने पैडी उपटन का नाम सुना है? पैडी उपटन, इसका नाम सुना है? ये कौन था? Who was Paddy Upton? आप कोई बोलेंगे हमने टर्मरिक उपटन का नाम तो सुना है, पैडी उपटन का नहीं सुना। हाँ, मेरे साथ भी हुआ, इसलिए जो मेरे जो सिर में दर्द है वो इसी वजह से रहता है कि जब रात में देर तक क्लास होती है फिर वो नींद नहीं आती मुझे। मैं अभी कम से कम तीन चार बजे करीब सोया हूँ रात में, ठीक है, और फिर वो दिन भी ऐसे हो जाता। तो तो पैडी उपटन जो था वो नहीं, हाँ, ये मेंटल कंडीशनिंग कोच था इंडियन टीम का जब गैरी कर्स्टन कोच था, ठीक है, गैरी कर्स्टन के टाइम पर जब इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था, तो मेंटल कंडीशनिंग कोच। अब यार मेंटल कंडीशनिंग कोच का क्या काम है भाई? वो इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स हैं क्या, है ना, और उस टीम में कौन थे? धोनी, सचिन, सहवाग, ये सारे प्लेयर्स थे। तो उनको क्या ज़रूरत थी मेंटल कंडीशनिंग कोच की? तो क्या होता है कि बेसिकली आप जब हाई लेवल पर खेलते हो, जब आप एक हाई लेवल पर खेलते हो तो आपके जो मेंटल कंडीशन, जो मेंटल जो सिचुएशन है, ठीक है, जो हेल्थ है, वो बहुत हाई लेवल की होनी चाहिए, ठीक है। तो मतलब क्या होता है कि जो हाई लेवल पर परफॉर्म करते हैं वो एक बारीक से बारीक चीज़ का जो है वो लोग ख्याल रखते हैं ताकि उनकी परफॉर्मेंस पर असर ना पड़े। हम स्टूडेंट, ठीक है, चाहे वो गेट की तैयारी कर रहा हो, चाहे वो इंजीनियरिंग सर्विसेज की कर रहा हो, चाहे वो यूपीएससी की कर रहा हो, हमारे लिए तो जो ये UPPSC-AE है वो इनसे भी बड़ा एग्ज़ाम है अपन लोगों के लिए। तो हम लोग बहुत सी छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, जैसे स्लीप, जैसे डाइट, जैसे कितना पानी पीना है, एक्सरसाइज, ठीक है, मतलब पढ़ तो रहे हैं बट बाकी चीज़ें जो हो रही हैं वो नेगलेक्ट हो रही हैं, कोई टाइम टेबल फॉलो नहीं होता, ये सारी चीज़ें। तो इनसे कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस पर असर पड़ता है। बहुत मेरे साथ हुआ था कि जब मैं इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्ज़ाम था मेरा, मेंस का, मेंस नहीं, मेंस था नहीं, प्री था, प्री था, सर्दियों में था, प्री था, और जनवरी में एग्ज़ाम था, और लखनऊ में मेरा सेंटर था, लखनऊ में सेंटर था। तो अब ये समझ लीजिए जब हम लोग सेंट एग्ज़ाम देने गए जनवरी में तो वहाँ पर बारिश हो रही थी, सर्दियों में बारिश हो रही थी, और एग्जामिनर ने मुझे कहा विंडो के पास में मेरी सीट थी वो मिल गई, ठीक है, वहाँ बैठा मैं। अब मेरे को क्या है, सिर में ठंड बहुत ज़्यादा लगती है और नींद आने लगती है जब मैं बैठता हूँ, नींद आने लगती है। तो मैं ज़्यादातर क्या होता है कैप लगा के रखता हूँ, ठीक है, ताकि सिर में हल्की सी गर्माहट जो है वो गर्माहट जो है वो बनी रहे। तो अब उन्होंने क्या कर दिया, एक तो वो विंडो में, विंडो क्लोज नहीं थी, ठीक है, ओपन विंडो थी, बारिश हो रही है, जनवरी का महीना है, इतनी तेज़ ठंड, और ऊपर से एग्जामिनर ने बोला कैप हटानी पड़ेगी। अब मैं उसे कह रहा हूँ भैया कैप लगाने दो, ठंड बहुत तेज़ है। नहीं, मैंने कैप चेक कर लो उसे कि अगर इसमें कुछ मैंने ब्लूटूथ चिप चिपका रखी हो कुछ हो, नहीं मानने को तैयार नहीं। और रात में थोड़ी सी नींद भी नहीं आई थी क्योंकि थकान थी, लखनऊ यहाँ से जाना, एग्ज़ाम देना और वो सब, ठीक है। तो एग्ज़ाम में था बहुत भयंकर हेडेक, भयंकर वाला, और ठंड अलग लग रही थी। तो बस एग्ज़ाम दिया, हालांकि वो क्वालिफाई तो हो गया, लेकिन प्री के मार्क्स क्योंकि फाइनल में जुड़ते हैं, तो अगर वो सिचुएशन नहीं बनती तो शायद स्कोर जो है वो थोड़ा सा और अच्छा हो जाता, जो कहीं ना कहीं मेंस में हेल्प करता। तो बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हम लोग इग्नोर कर देते हैं। अगर आपको फाइनली सक्सेसफुल होना है तो इन छोटी छोटी चीज़ों पर भी जो है वो ध्यान देना स्टार्ट कीजिए। अभी से अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग ढालने की कोशिश कीजिए कि अगर नौ से साढ़े बारह और कितना दो से दो से साढ़े चार है या ढाई से पाँच है, जो भी है देख लेना कि जो एग्ज़ाम टाइम है आप उसमें उस टाइम में आप पढ़ाई ज़रूर करो, आप उस टाइम में पढ़ाई ज़रूर करो, ठीक है। चलिए सर, डर लग रहा है उसका कुछ बताइए। डर तो भैया सबको लग रहा है, ठीक है, लेकिन वही कह सकते हैं डर के आगे जीत है। इस डर को पॉजिटिव एनर्जी में कन्वर्ट करो। डर है तो उस डर को मिटाने के लिए कुछ करो, ठीक है। और डर होना ज़रूरी भी है। एग्ज़ाम के पहले दिन ही क्यों, कुछ दिन पहले ही आदमी सबको क्यों पढ़ने लग जाता है, क्योंकि डर से बड़ा मोटिवेटर कोई नहीं है, डर से बड़ा मोटिवेटर कोई नहीं है, ठीक है। तो डर की वजह से लोग करते हैं, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, एक दिन में दस दस दिन का काम कर लेते हैं डर की, डर से, ठीक है। डिप्लोमेटिक आंसर नहीं दे रहा क्योंकि <laughs> ठीक है, नहीं सही बात है, डर है तो आप सोचो डर किस चीज़ का है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपना बताऊं अगर, तो डर मुझे भी है कि मान लो मैंने अभी हिंदी नहीं पढ़ रखी बिल्कुल भी, एग्जाम जैसे मुझे भी देना है फॉर एग्जांपल, लेकिन मैंने हिंदी नहीं पढ़ रखी बिल्कुल, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, जीएस। तो अब है कि मैं डरता रहूं या मैं सोचूं कि भाई क्या किया जाए, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, हिंदी पढ़नी पड़ेगी।
हिंदी क्या करनी पड़ेगी, पढ़नी पड़ेगी। तो मैं सोच रहा हूँ कैसे पढ़ूँ, लेकिन अभी तो मैं सोच ही रहा हूँ कैसे पढ़ूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि डर आप ही को लग रहा है, डर हमको भी लग रहा है, बल्कि आपसे ज़्यादा हमें लग रहा है। आप लोगों की तो फिर भी हमसे ज़्यादा तैयारी है, हिंदी पढ़ रखा है, जीएस भी पढ़ रखा है। तो आप ये आइडेंटिफाई करो सभी लोग कि डर किस चीज़ का है। क्या प्रिपरेशन का डर है, कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ा, कोई टॉपिक छूट रखा है, किस चीज़ का डर है, उस डर को आइडेंटिफाई करो आप लोग, और फिर उस डर के अगेंस्ट क्या लो, एक्शन लो, ठीक है। डर के अगेंस्ट क्या लो, एक्शन लो, ठीक है, कि हाँ इन इन चीज़ से डर लग रहा है। और थोड़ा सा प्लानिंग करो। अभी तो आपके पास कितना, आज क्या दो तारीख है, आज दो है ना, हाँ दो दिसंबर हो गया, तो अभी आपके पास नौ दिन तो मान ही लो, आपके पास नौ दिन है, नौ नहीं तो आठ दिन तो है ही, ठीक है। दस तारीख तक का भी टाइम लेके चलें तो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आठ दिन मान लो, ग्यारह बारह छोड़ दो चलो एग्जाम दो दिन पहले। तो इन आठ दिनों को आप सोचो कैसे आप यूटिलाइज कर सकते हो। मैक्सिमम चीज़ें आपने पहले पढ़ रखी हैं, खूब अच्छे से पढ़ी हैं, तो इन आठ दिनों में आप उसको कैसे रिवाइज़ करोगे, ठीक है। तो बहुत सारे टॉपिक आप सभी को, बहुत सारे टॉपिक आप सभी को अच्छे से आते हैं। टेन डेज़ रिमेनिंग है, बट वो लास्ट के दो दिन तो ट्रैवलिंग में है और ठीक है घबराहट में ही निकल जाते हैं, उन दो दिनों में कुछ हो नहीं पाता है, उसको तो अलग आप शॉर्ट रिवीजन के लिए रखें। इन आठ दिनों में आप उन एरियाज़ पे वर्क करो जहाँ पे आप लैग कर रहे हो। जैसे मुझे अपना पता है कि भाई जीएस नहीं पढ़ा, हिंदी नहीं पढ़ी, या कुछ और टॉपिक्स हो सकते हैं, तो हम आठ दिनों में उन पर वर्कआउट करेंगे। तो आपने भी बस यही सोचना है, ठीक है। क्यों चंद प्रताप तुमने पढ़ लिया, कौन सी बुक है तुम्हारे पास हिंदी की? वैसे बुक तो खरीद लूँगा, ल्यूसेंट वगैरह की आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो आप समझ रहे हैं, सभी को डर लग रहा होगा इस समय पर, तो आप, आप उस डर को, आप ये देखो कि डर किस चीज़ से लग रहा है, उसको आइडेंटिफाई कर लो। अगर आप सभी ने अपने डर के, डर के सोर्स को आइडेंटिफाई कर लिया तो फिर जीत आपकी निश्चित है। और आप डरते ही रहे, आप डर को आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, तो आप उसके अगेंस्ट क्या करोगे, आप एक्शन नहीं ले पाओगे, एक्शन नहीं ले पाओगे, ठीक है। हम्म। आगे एई की वैकेंसी आएंगी, जब आएंगी तब आएंगी भैया, अभी आगे का नहीं सोचना, फिलहाल इसी का सोचना है। चलो दे आना चंद प्रताप, एक दो दिन को देख लूंगा उसमें भी क्या है, ठीक है। अगर ठीक लगेगी तो वही मंगा लूंगा। मैं आदित्य पब्लिकेशन के लिए आया था, बेकार निकली वो।
बाकी पता नहीं, फीलिंग तो कुछ ऐसी आ रही है कि जैसे अभी एग्ज़ाम जो है वो ना अभी पता नहीं है, वैसे एग्ज़ाम का भी कुछ पता नहीं है, मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रहा है मामला। ठीक है, बाकी जो कह रहे हैं एडमिट कार्ड आएगा वो भी देख लेंगे। सर जी एग्जाम्पल पर विवेक सर से हिंदी पढ़ी है। अब यार इतना लेक्चर देखने का समय कहाँ है। हेमंत जोशी का सर बुक मत लेना, मैं आपको कुछ भेज भेजा है उससे पढ़ लेना। चलो ठीक है सर। पेपर बारह को नहीं बेटा, तेरह को, तेरह को है। पेपर वाइज आपके प्रैक्टिस सेट कल से स्टार्ट होते रहे। कल सुबह में आपका जो दस ग्यारह बजे सेशन होगा, ग्यारह बजे, उसमें हम लोग क्या करेंगे, ये ग्यारह बजे वाले में आपके मिक्स क्वेश्चन ही तो करेंगे हम लोग फर्स्ट पेपर के। बारह को नहीं होगा एग्जाम, तेरह को होगा। लेकिन अभी थोड़ा सा है डाउटफुल, पता नहीं क्यों मुझे ऐसे इस तरह की फील आ रही है कि शायद कुछ गड़बड़ हो सकती है। ठीक है, बाकी तो देख ही लो। ठीक है चंद्र प्रताप, ठीक है। मुझे पता नहीं है, बस इंट्यूशन है एक तरीके का, इस तरीके का पता नहीं क्यों लग रहा है कि जैसे पेपर में भी शायद खिसक सकता हो, बाकी हो जाए तो एक अलग बात है। उसकी वजह यह है कि अगर अब तक शायद एडमिट कार्ड आ जाना चाहिए था, बहुत ज़्यादा देर कर दी इन्होंने। और बाकी एक कन्फ्यूज़न की सिचुएशन लग रही है एग्ज़ाम को लेके ना, तो अब देखो क्या होता है, बाकी एक दो दिन में पता लग ही जाएगा ये कयास क्यों लगाए हम। ठीक है, तो कयास नहीं लगा सकते, ठीक है, हाँ गलत भी हो सकता है, बिल्कुल मैं ये नहीं कह रहा कि सही है, गलत भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, चलो खैर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, बाकी सब लोग तो यही कह रहे हैं कि कल या परसों में चार तारीख तक एडमिट कार्ड आ जाएगा, तो आ जाएगा एक दो दिन में। हाँ, तो क्रॉप रेशो, ठीक है, what is crop ratio? Ratio of areas of land irrigated in rabi and kharif season. तो रबी और खरीफ सीजन में जो जितना एरिया इरिगेट किया है उसका रेशो क्या कहलाएगा आपका? क्रॉप रेशो कहलाएगा। It is to be selected such that discharge through canal remains uniform. ठीक है, याद रखिएगा इस छोटे से पॉइंट पर न्यूमेरिकल आता है एग्जाम में कि रबी की फसल हो चाहे खरीफ की हो, कैनाल से जो डिस्चार्ज है उसको क्या रखना है आपने? कांस्टेंट रखना है, यूनिफॉर्म रखना है, यूनिफॉर्म रखना है। ठीक है, Now palough irrigation आपको ऑलरेडी बता दिया, watering done prior to sowing of crop, core watering, core depth, core period, ये सब भी आपको मालूम है, बता रखा है आपको, ठीक है। तो जब, अ, जब पौधा कुछ सेंटीमीटर हाइट का हो जाता है उस समय जो पहली बार जो पानी दिया जाएगा वो कोर वाटरिंग होगा, जितनी डेप्थ तक दिया जाएगा वो कोर डेप्थ हो जाएगी, और जितने समय तक वाटर दिया जाएगा वो आपका कोर पीरियड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है outlet factor, duty of water at the head of field channel, also called outlet discharge factor, ठीक है। तो आउटलेट फैक्टर क्या होता है, ड्यूटी ऑफ वाटर, इस टर्म को याद रखिएगा, outlet factor is nothing but duty of water at the head of field channel, ठीक है, also called outlet discharge factor, outlet discharge factor, तो ये it is nothing but duty. फिर होता है capacity factor, ratio of mean supply discharge of canal to maximum discharge capacity, ठीक है। तो आप कह सकते हैं Q is equals to capacity factor into Q max, into Q max, ठीक है। तो Q max को कैपेसिटी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको एवरेज डिस्चार्ज मिल जाएगा। हाँ, बाकी ये मैं भी बोलूँगा जितनी भी गर्ल्स कैंडिडेट हैं, देखो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फुल्ली मोटिव, आपकी कैसी भी तैयारी सही, गलत वे में मत लीजिएगा जो बात मैं कह रहा हूँ, आपकी कैसी भी तैयारी सही, आप हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस से जाइए। अभी आठ से दस दिन का समय आपके पास है, ऑब्जेक्टिव पेपर है, आपको भी मालूम है, ठीक है। अच्छे से जो भी आपने पढ़ा है उसको रिवाइज कर लो, हैंडबुक उठा के पढ़ लो, जो नहीं पढ़ा है उसे भी पढ़ डालो, मतलब कोई भी एरिया आप अपने सिलेबस का छोड़ो मत, एक एक चीज़ पढ़ जरूर जाओ, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पेपर में होता है कोई चीज़ हमने पढ़ रखी होती है तो ऑप्शन देखकर याद आ जाती है। और ये मैं आपको दे रहा हूँ, बता रहा हूँ कि जो न्यूमेरिकल और जो ऑब्जेक्टिव का जो थ्योरी का जो कॉम्बिनेशन रहेगा वो ऑलमोस्ट एट्टी ट्वेंटी रहेगा, मतलब twenty percent numerical eighty percent theory, ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो seventy percent theory thirty percent numerical, इससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। और उन ट्वेंटी थर्टी परसेंट न्यूमेरिकल में भी maximum numerical directly formula based होता है बिकॉज पेपर ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। पिछहत्तर नंबर की आपकी हिंदी हिंदी है। और आपको ही मालूम है आपका कॉम्पिटिशन पहली बात तो क्या है केवल गर्ल्स में, अब उनमें से बहुत सी लड़कियां ऐसी होंगी, बहुत सी लड़कियां वहाँ पर ऐसी होंगी जिनके बहुत अच्छे नंबर आएंगे, तो वो मेरे ख्याल से वो अपनी कैटेगरी से बाहर भी सेलेक्ट होंगी ना। तो हाँ, तो और आपको ही मालूम है सिविल में लड़कियां पहले से होती कितनी है, वैसे ही बहुत कम गर्ल्स रहती हैं, उनमें से भी सब तो तैयारी करती नहीं है, सब तो पढ़ती नहीं है, एडमिशन तो भले से ले लिया, आप कम से कम पढ़ रहे हो, तैयारी कर रहे हो ना, तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। एक कम से कम एक बैकअप टाइप आपको, आप उस तरह से सोच के चलो चीज़ों को, तो उससे क्या होगा, मन का डर भी थोड़ा सा कम होगा, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, ठीक है। और असली जो पढ़ने के दिन होते हैं वो यही होते हैं, एग्जाम से 10-15 दिन पहले ही जो होते हैं वो सब लोग ज़्यादातर पढ़ाई करते हैं। तो आप इस टाइम को अच्छे से क्या करो, यूज़ करो, ठीक है, अच्छे से यूज़ करो। अब यहीं देख लो आप टेकपुर पर थे या चाहे यहाँ पर हो, अभी भी कितनी गर्ल्स हैं, आप गिनती के 8-10 लड़कियाँ हैं जो यहाँ पर तैयारी कर रही हैं, है ना। तो इसलिए आप बिल्कुल अच्छे से आप लोग कीजिए, ज़रूर होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देन है टाइम फैक्टर। टाइम फैक्टर क्या होता है, number of days canal actually run to the total number of days of watering period, ठीक है। तो हमने बोला था जैसे बेस पीरियड बी डेज था, मान लो 80 डेज था, तो जरूरी नहीं है कि कैनाल आपकी 80 डेज चलेगी चलेगी, वो क्या कर सकती है, कम डेज भी चल सकती है। तो ऐसे केस में डिस्चार्ज को आपने क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि जो डिस्चार्ज आपने बी टाइम मानकर एज्यूम किया होगा, अब अगर कैनाल कम टाइम चल रही है तो डिस्चार्ज फिर हमें क्या चाहिए होगा, उस समय ज़्यादा चाहिए होगा, ठीक है। इस पर हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है, इस पर न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल करेंगे। तो टाइम फैक्टर, तो number of days canal actually run to the total number of days of the watering period. Next है cash crops, crops that can not be consumed directly by the cultivators, ठीक है। Crops like jute, tea, cotton, sugar cane, tobacco are excluded from the list of cash crops. तो इस पर थोड़ी सी रिसर्च करने की ज़रूरत है, बिकॉज ये सारे के सारी, अ, कैश क्रॉप्स हैं, बट इनको एक्सक्लूड क्यों कर रखा है, ठीक है, जूट को, टी को, कॉटन को, शुगर केन को, टोबैको को, ठीक है। चलिए, from the list of cash crops, तो कॉफ़ी इसमें नहीं है तो कॉफ़ी तो 100% है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपके पास gross storage, live storage 90% of full river level, ठीक है, dead storage 10% of gross storage, ठीक है। तो ये लोएस्ट सप्लाई लेवल आपके पास हो जाएगा। तो रिवर का जो ग्रॉस स्टोरेज है उसका 90% लाइव स्टोरेज और 10% डेड स्टोरेज, जिस वाटर का आप यूज़ नहीं कर सकते। इसके बाद इरिगेशन एफिशिएंसी है, इनको हम लोग करेंगे, बट पहले जितना किया है उस पर एक दो क्वेश्चन जो है वो अच्छे से हो जाए, ठीक है, क्वेश्चंस कर लें फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे।
तो हल्के फुल्के सवाल से स्टार्ट करते हैं, हल्के फुल्के सवाल से स्टार्ट करते हैं। The delta for a crop having base period 120 days is 70 centimetre, what is the duty? तो बेस पीरियड आपको दे रखा है, बी सीधे सीधे 120 डेज में ही दिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेल्टा आपको 70 सेंटीमीटर दिया है तो 70 अपॉन 100 मीटर हो जाएगा, और ड्यूटी आपसे पूछा है तो डी इज इक्वल्स टू क्या रहेगा, 8.64 बी अपॉन डेल्टा। तो इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, आपके पास ड्यूटी आ जाएगा किस में, हेक्टेयर पर क्यूमेक में, हेक्टेयर पर क्यूमेक में। ठीक है, तो आंसर आ गया आपका, कितना आ रहा है आंसर? कोई कह रहा है बी, कोई कह रहा है D, B D B D, Manish Singh कह रहे हैं डी, बाकी बोल रहे हैं बी। ठीक है, तो भैया कैलकुलेशन कर लीजिएगा आप लोग। तो बी ही आएगा आंसर। ठीक है, आंसर इज बी। अगला सवाल, the gross commanded area for a distribute is 6000। तो ग्रॉस कमांडेड कितना है, 6000। 80% ऑफ विच इज कल्चरेबल, तो 80 अपॉन 100। तो जी सी ए से ग्रॉस कमांडेड एरिया से हम लोग ने क्या कर दिया, सी सी ए निकाला, तो वो हो गया इसका 80%, तो 80 by 100 which is culturable. The intensity of irrigation for kharif season is 25%, तो इसका कितना हो जाएगा 25%। The area to be irrigated in kharif season, तो ये तो ये जी सी ए था, जी सी ए से सी सी ए पर पहुंचे और फिर उससे क्या कर दिया हमने, लगा दिया इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन। तो इसे भैया आप सॉल्व कर लीजिएगा, आंसर इज बी।
आ गया भैया आंसर। कल का प्लान बता दिया, कल 11 बजे क्लास होगी आपकी, जिसमें हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और एक सेशन वो रहेगा, और शाम को 7 बजे आपका इरिगेशन कंटिन्यू होगा, ठीक है। तो देखो इसमें क्या करेंगे आपके पास, in an irrigation project in a certain year 60% 46% of the cultivable command area in kharif and rabi respectively remained without water and rest of the area got irrigation water. The intensity of irrigation in that year for the project area. तो बेसिकली क्या हो रहा है, कह रहा है रिमेन्ड, रिमेन्ड विदाउट वाटर, तो 60% एरिया पर तो आप क्या कर सके, वर्क कर ही नहीं पाए, तो कितना 40% बचा वहाँ से केवल, और इधर कितना है 46% जो वो विदाउट वाटर रह गया, विदाउट वाटर रह गया फोर्टी, 46%। तो कितने में आपने सिंचाई की होगी 54% पर, तो टोटल कितना कल्चरेबल हुआ, ठीक है, वो आपके पास कितना हो गया 94। तो आंसर क्या हो जाएगा 94% हो जाएगा, 94% हो जाएगा, है ना। एक सवाल ये कीजिए जरा। हाँ कई बार ये होता है कि ऑप्शन ठीक फर्स्ट पेपर के वो यार अभी देखूँगा वो है ना, वो मेरे ऊपर है। वैसे कोशिश करूँगा कि हर सब्जेक्ट के पहले पहले दूसरे दूसरे चैप्टर से क्वेश्चंस हो।
राजस्थान जेई वालों से कल बात करेंगे अपन, ठीक है, राजस्थान जेई वालों से कल बात करेंगे, पेपर किन्हें देना चाहिए किन्हें नहीं देना चाहिए, क्या रहेगा कल। देखिए राजस्थान जेई वालों के लिए एक स्पेशल सेशन रहेगा, ठीक है, शाम में क्लास से पहले या क्लास के बाद में। तो wheat requires about 7.5 centimetre of water after every 28 days and the base period for wheat is 140 days. What will be the value of delta? तो फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन कितनी रहेगी, 140 अपॉन 28 डेज। हर 28 दिन में एक बार हम वाटर दे रहे हैं तो 148 डेज, 140 में कितना करेंगे, 140 अपॉन 28, और एक बार में कितना देना पड़ रहा है, 7.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो कितना आ रहा है, 37.5 आ रहा है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अननेसेसरी इतना बड़ा सोल्यूशन इसका दे रखा था इन्होंने बुक में, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सीधे आप 140 बाई 28 इंटू सेवन करके कीजिए। ये सवाल कीजिए रहा, ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेस्ट बंगाल में, राजस्थान में, गुजरात में, ई एस ई में, सब में पूछा गया है, सब में पूछा गया है। तो कह रहा है canal was design to supply the irrigation needs of 1200 hectares of land growing rice of 140 days base period having a delta of इतना। If this canal water is used to irrigate wheat of base period इतना, डेल्टा इतना, the area in hectares that can be irrigated is, ठीक है, that can be irrigated is, तो एरिया पूछा है। तो देखिए इस सवाल के लिए हम लोग क्या करेंगे, इस सवाल के लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला एक डराइव करेंगे परमानेंट। आपको ने क्या फॉर्मूला पढ़ा था कि ड्यूटी जो थी वो थी 8.64 बी अपॉन डेल्टा, यही तो थी। और ड्यूटी हमने क्या लिखा था, ड्यूटी बराबर था basically Q upon area, duty is equals to क्या था, क्यू अपॉन एरिया।
या area upon Q, sorry area upon Q, A upon Q, क्योंकि मैंने बोला था क्यू डिस्चार्ज से अगर हम लोग ए एरिया इरिगेट करते हैं तो वन से कितना करेंगे ए अपॉन क्यू, और इसी को क्या बोलेंगे हम लोग ड्यूटी। तो हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ड्यूटी को सिंपली लिख सकते हैं Q upon A upon Q, A upon Q is equals to हो जाएगा eight point six four B upon delta. अब ये थोड़ी देर पहले मैंने एक थ्योरेटिकल पॉइंट बता रहा था, तो मैं बोल रहा था कि रिवर को इस तरीके से, कैनाल को इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है कि रबी हो या खरीफ हो डिस्चार्ज कांस्टेंट रहना चाहिए। तो यहाँ से हम लोग क्यू को क्या लिख सकते हैं, क्यू हो सकता है A delta upon eight point six four B, ये बन जाएगा। तो A delta upon eight point six four B. अब यहाँ से क्यू क्योंकि कांस्टेंट है तो क्या मैं ये लिख सकता हूँ, क्या मैं ये लिख सकता हूँ कि A one delta one upon B one is equals to A two delta two upon V two. तो basically A one delta one क्या है, पहली फसल में पानी का वॉल्यूम, और ए टू डेल्टा टू क्या है, दूसरी फसल में पानी का वॉल्यूम। तो ये पानी का वॉल्यूम अपॉन टाइम, और बी वन क्या है, बेसिकली टाइम ही तो है, तो वॉल्यूम अपॉन टाइम क्या देता है, डिस्चार्ज। तो A one delta one upon B one discharge है, A two delta two upon B two भी क्या है, डिस्चार्ज है। दोनों डिस्चार्ज को हम डायरेक्टली बराबर रख देना, ए वन दिया है, डेल्टा वन दिया है, बी वन दिया है, ठीक है, डेल्टा टू दिया है, बी टू दिया है, ए टू जो है वो निकल जाएगा। तो यहाँ से आप डायरेक्टली फार्मूला, इस फॉर्मूले को यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, तो रादर देन जैसे इन्होंने क्या है कि ये पहले ये बुक का सोल्यूशन है, ठीक है, ये इतना लंबा चौड़ा सोल्यूशन अगर आप एग्जाम में करने बैठ गए तो भैया फिर हो गया, ठीक है। तो ऐसे नहीं कीजिएगा, आप इसको इस तरीके से कर दीजिएगा सीधे सीधे, ठीक है, इस तरह से कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर आज इतना ही रखते हैं, ठीक है।